पूरा कंक्लूडरी कंक्लूडरी पार्ट हम लोगों ने लास्ट अभी कल क्लास इसलिए नहीं हो पाई कि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा पानी गिरने की वजह से बहुत सारा डैमेज हुआ है दोस्तों। तो लाइन का शेड्यूल पूरी लाइट बंद रही सुबह आठ से रात के नौ बजे तक। साथ में जो इंटरनेट कनेक्शन थे, पूरा इंटरनेट कनेक्शन बंद थे, इसलिए मैं कल क्लास नहीं ले पाया दोस्तों। तो कल के लिए क्षमा। आज हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमने लाइकोपोडियम का पूरा कंक्लूटरी पार्ट देख लिया था, हम कहाँ कहाँ कैसे कैसे यूज कर रहे थे। आज हम लोग बात उसके आगे करेंगे, लाइकोपोडियम की पूरी बॉडी के लेवल पर फंक्शन देखेंगे कि कैसे आप एक नक्स वोमिका को, कैसे लाइकोपोडियम को डिफरेंशिएट करते हो, है ना। एस वन और एस टू यानी लिम्फेटिक टेम्परामेंट और सेंगवाइन टेम्परामेंट, एस टू या एस फाइव ये सेंगवाइन टेम्परामेंट की मेडिसिन है, लेकिन जो नक्स वोमिका है लिम्फेटिक टेम्परामेंट की मेडिसिन है। अगर आपको यहाँ पर कैरेक्टर देखना है, प्रोटोकॉल सिलेक्ट करना है दोस्तों, तो प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल मत खेलिए, प्लांट स्टडी कीजिए, है ना। ये प्लांट स्टडी कीजिए, प्रोटोकॉल ऑटोमेटिक निकल के आएँगे। आज देखिए, कल हमने इसके पहले हमने नक्स वोमिका के बारे में पूरा डिटेल पढ़ा था कि अनसिविलाइज्ड कंडीशन के कारण जो आज के डेली रूटीन में गड़बड़ के कारण जो डेवलप हो रहा है वो सारे सिम्टम नक्स वोमिका में आते हैं। लेकिन लाइकोपोडियम के सिम्टम देखिए, है ना, आप बहुत सारे ऐसे केसेस को देखते हैं दोस्तों जिन केसेस के लेवल पर सिम्टम आपको नजर आते हैं, है ना। आप जब किसी भी गैस्ट्रिक सिम्टम को देखते हो, है ना, अभी जनरली एक कैरेक्टर होता है, आपको एसिडिटी डेवलप हो रही है, है ना। अब ये एसिडिटी के कारण धीरे धीरे क्या होता है, आप बहुत सारी जो है यहाँ पर एंटासिड लेना चालू करते हैं, एसिलाग लेना चालू करते हैं, पेंटाप्रोजोल लेना चालू करते हैं। मॉडर्न साइंस यही देता है, एंटासिड आपको खूब सारी दे दी जाती है। इससे क्या हुआ, जो हाइपर एसिड हो रहा वो हाइपो एसिड में चला गया, यानी आप जिस कंडीशन को न्यूट्रल करना चाहिए था उसको आपने नेगेटिव कर दिया। अब इस कंडीशन में क्या होगा, क्या आपको खाना ढंग से पचेगा? बिल्कुल नहीं। अगर खाना नहीं पचेगा ये कन्वर्ट हो जाएगा कॉन्स्टिपेशन में, करेक्ट। अब कॉन्स्टिपेशन धीरे धीरे चला जाएगा इंडाइजेशन में, इंडाइजेशन फिर से आपका एसिडिटी को डेवलप करेगा, और यही एसिडिटी जब गैसेस के रूप में वेपर बनाएगा तो या तो डकार के रूप में या फिर फ्लैचेस के रूप में पास होगा। यही एसिडिटी जब ऊपर की तरफ जाएगा आपको हेडेक होगा। इसके लिए लाइकोपोडियम नंबर वन मेडिसिन है। ये सब कैरेक्टर एक साथ आपको नजर आ रहा है। आपका पेशेंट बोल रहा है कि यदि पेशेंट भूखा रहता है, है ना, ज्यादा समय भूखा रह रहा है, आप देखो हेडेक होना शुरू हो जाएगा। याद रखना, जिसको बोलते हो पीरियोडिक हेडेक, है ना, एक निश्चित समय पर वहां पर हेडेक हो रहा है, आपको कंटिन्यू देखने को मिल जाएगा दोस्तों, है ना। याद रखना दोस्तों, कोई भी व्यक्ति भूखा रहता है उसको गैस्ट्रिक ट्रबल होती है, और गैस्ट्रिक ट्रबल यहां से शुरू हो रही है, कारण ये है, और उस गैस्ट्रिक ट्रबल के कारण उसको हेडेक शुरू हो जाता, उसकी बेस्ट मेडिसिन लाइकोपोडियम है।
अभी प्रोटोकॉल आपको ये पता ही नहीं है और आप कह रहे हो कि प्रोटोकॉल बता दो साहब, है ना, बता दो तो कारण बताओ ना क्यों मेडिसिन सेलेक्ट किया आपने, आपको पता लग रहा है कि कारण क्या है, है ना। याद रखना दोस्तों, खास तौर से यदि लेफ्ट साइड हेडेक हो रहा है S one, right side headache हो रहा है एस फाइव, लेकिन जब अप कैटेगरी में जाएंगे तो एस फाइव सी फाइव, जब लास्ट क्रॉनिक हेडेक होता है एस फाइव सी फाइव का रोल होता है, है ना। लेफ्ट साइड और राइट साइड यहां पर वेरिएशन होगा मेडिसिन का, एक side S three C three, एक साइड एस फाइव सी फाइव, ठीक है, या एक साइड एस वन का, एक साइड एस टू का रोल होता है। इसलिए याद रखना दोस्तों, राइट साइड हेडेक जो शुरू में राइट साइड होता है यहां पर राइट साइड में, और धीरे धीरे जब सबसाइडेशन होता है तो लेफ्ट में ट्रेवल कर जाता है, ठीक है। ऐसे प्रेशर लगता है जैसे हेड बस्ट हो जाएगा, है ना, इसको बोलता है कंजेस्टिव टाइप ऑफ हेडेक। इसमें बहुत ज्यादा थ्रॉबिंग या फिर प्रेसिंग टाइप का पेन होता है। अगर ये कैरेक्टर राइट साइड में डेवलप हो रहा, पेशेंट बार बार कह रहा साहब मुझे राइट साइड का माइग्रेन है, मुझे राइट साइड का हेडेक है, मुझे राइट साइड के तमाम प्रॉब्लम, जो भी प्रॉब्लम है, तो याद रखना दोस्तों यहां पर जो सबसे बेस्ट प्रोटोकॉल होगा वो होगा आपका S two C eleven L two R E, left में S one L two C eleven Y. याद रखना ये एक्सटर्नल अप्लाई करा दीजिए पर्टिकुलर पॉइंट्स पे तो ही ठीक हो जाएगा पेशेंट, है ना। इसलिए याद रखना दोस्तों, यदि कंजेस्टिव हेडेक होता है, थ्रॉबिंग हेडेक होता है, बहुत ही प्रेसिव टाइप का पेन होता है, आपकी मेडिसिन सेलेक्ट होना चाहिए लाइकोपोडियम, यानी एस टू, है ना। स्पेशल कैरेक्टर देखिए, यदि हेडेक सुबह सुबह तीन से चार बजे सुबह सुबह नींद में से उठ के हो रहा है एस वन, है ना, लेकिन शाम को दोपहर में चार बजे से दोपहर को ढलते ढलते आठ बजे आते आते चार से आठ के बीच में अगर किसी को पेन होता है, बहुत टिपिकल पेन होता है, लाइकोपोडियम आपकी मेडिसिन, अर्थात राइट साइडेड पेन हुआ, शुरू हुआ, आपकी पहली मेडिसिन जो होती है दोस्तों एस टू सिलेक्ट होती है, ठीक है। यदि आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि बंद कमरा है, हीट या वार्म रूम, गर्म कमरा है दोस्तों, उस गर्म कमरे में चले गए आपका हेडेक भयंकर होने लग गया, आप जब खुली हवा में चले गए बिल्कुल हेडेक अच्छा होने लग गया, खुली हवा में गए अच्छा हो रहा नक्सोमी का, अंदर कमरे में गए वहां पर बहुत ज्यादा पेन हो रहा है, सॉरी न आप खुली हवा में गए बहुत ज्यादा पेन हो रहा है और बंद कमरे में आए अच्छा लग रहा है नक्सोमी का, लेकिन बंद कमरे में हीटेड पार्ट वाले एरिया में गए आपको सिर दर्द बढ़ गया, लेकिन हवा वाले एरिया में गए अगर ठीक हो गया, आपका लाइकोपोडियम मेडिसिन का सिलेक्शन होता है दोस्तों। अगर आप इस प्रकार की कंडीशन को देख रहे हो दोस्तों, खाने के तुरंत बाद देखोगे, है ना, आप पहले बाहर से आए अपने कपड़े उतारने लगे और आपका सिर दर्द होने लग गया, है ना, ये बहुत बड़ा कैरेक्टर होता है लाइकोपोडियम का, आपका सिलेक्शन ऑफ रेमेडी होता है। खाने के बाद अगर किसी को सिर दर्द होता है ना, सबसे बेस्ट प्रोटोकॉल। मेरे पास कई प्रकार के ऐसे सिम्टम्स लेकर पेशेंट आए हैं दोस्तों। अब अपन कोई पेशेंट को लेकर कोई क्वांटिटी तो नहीं बना रहे कि इतना पेशेंट मैं देख रहा हूँ, है ना, ये अनुभव की बात है कि ऐसे केसेस में हम लोगों का जब प्रोटोकॉल सिलेक्ट होता है तो सिंगल प्लांट बता देता है कि एस टू सिलेक्ट हो रहा है। इसलिए मैं बार बार कहता हूं एक सौ पंद्रह तो प्लांट है यार, है पचपन प्लांट ऐसे हैं जो एक एक पेज में कंप्लीट है, है ना। वन पेज से ज्यादा फिफ्टी फाइव प्लांट का डिस्क्रिप्शन ही नहीं मिलता, है ना। फॉरेनर जितने प्लांट से बहुत कम डिस्क्रिप्शन मिलता है। आप उस एक पचपन प्लांट को छोड़कर केवल बाकी के जो हम तीन तीन चार चार पेज में आपको बता रहे हैं, अगर इतनी स्टडी कर लेंगे ना, कोई जरूरत ही नहीं है आपको, ठीक है। आपको जो हम लोग फर्स्ट फर्स्ट सेम जो पढ़ाएँगे उस फर्स्ट सेम की पूरी बुक डॉक्टर जितेंद्र कुमार सर ने बना रखी है, आप चाहो तो उनसे ले सकते हो दोस्तों, ठीक है। पूरा हम लोग क्या क्या पढ़ाने वाले हैं पूरा नोट्स बना रखा है और इतना शानदार नोट्स है, आपको सारी चीज विथ प्रोटोकॉल मिल जाएँगे। याद रखना, जब आप गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिम्टम के यहाँ देख रहे हो तो आपको पेशेंट आकर बोलता है साहब मेरा माउथ देखो बहुत ज्यादा टंग में ड्राइनेस हो रही है, बहुत ज्यादा ड्राइनेस हो रही है, ठीक है, बिना थ्रस्ट के, यानी यहाँ पर प्यास नहीं है लेकिन उसके बावजूद वहाँ देखेंगे बिल्कुल ड्राइनेस हो रही है। अगर टंग को देखते हो ड्राइनेस आ रही है दोस्तों तो आप देखिएगा बिल्कुल क्रैक टंग नजर आएगी, हल्की हल्की ब्लैकिश टंग नजर आएगी। याद रखना, भूलना मत, कई बार कार्बोनेटेड के कारण देखिएगा पूरी टंग काली पड़ जाती है, आपको पूछने की जरूरत नहीं। S two is one of the top most remedy, S two C two, ठीक है। ब्लैक क्रैक ट्रेम्बलिंग टंग है ना, ट्रेम्बलिंग कर रही है, और मुँह का स्वाद आप देखोगे ना बिल्कुल सौर, बिल्कुल तीखा, बहुत सौर ज्यादा टेस्ट आपको वहाँ पर मुँह के स्वाद के लेवल पर नजर आ रहा है। अगर ये केस देखते हो ना, आपको तुरंत सिलेक्ट करना है कि lycopodium one of the best remedy, ठीक है। अब हमने कहा साहब इंडाइजेशन हो रहा, तो क्या इंडाइजेशन में लीवर इन्वॉल्व नहीं होगा इसमें? बिल्कुल होगा। यदि कोई हिपेटिक डिसीजेस हो जाए, जैसे जॉन्डिस हो गया, है ना, इन्फेक्टिव हेपेटाइटिस हो गया, या राइट हाइपोकॉन्ड्रियम में किसी भी प्रकार से हिपेटोमेगाली नजर आ रहा है, स्वेलिंग नजर आ रहा है, है ना, लीवर बहुत ज्यादा सेंसिटिव नजर आ रहा है, आपको लोअर एब्डोमेन के लेवल पर बहुत ज्यादा पेन हो रहा है, यानी राइट में पेन होकर लेफ्ट की तरफ टर्न हो रहा है, पहली मेडिसिन एस टू सिलेक्ट कीजिए दोस्तों, ठीक है। हिंदुस्तान में सेवेंटी परसेंट लोगों को राइट साइड की जितनी भी डिसीजेस होती है वहाँ पर, जी सुखबीर सर नमस्ते, यहाँ पर जो है सबसे पहले आपको यहाँ पर नजर आएगा कि भाई कोई भी जो कंडीशन है लीवर से रिलेटेड है, S two is one of the best. कई लोग जानते ही नहीं है, कई लोग क्या कहते हैं नहीं साहब एस फाइव और एफ वन और जी टेन ये मेन मेडिसिन लीवर के, लेकिन कई लोग नहीं जानते एस टू इन तीनों में टॉप मोस्ट रेमेडी होती है। याद रख लेना, जब भी हल्का खाना खाने के बाद एब्डोमेन में बिल्कुल फर्मेंटेशन का सेंस मिलता है, याद रखना फर्मेंटेशन का सेंस मिलता है, इसका मतलब आपका गाल ब्लेडर, आपका लीवर प्रॉपर वर्क नहीं कर रहा है, है ना। एब्डोमेन में ब्लॉटिंग हो रही है, गैसेस बन रही है, लगातार आपको बीलियस अटैक के साथ बाइल की वॉमिटिंग होती है। आपको गैस्ट्राइटिस में क्या होता है, रिफ्लेक्स एसोफेजियल डिसीज में क्या होता है, है ना, याद रखना बीलियस अटैक के साथ में आपको बाइल की वॉमिटिंग हो रही है, selection of remedy lycopodium S two को सिलेक्ट कर लीजिए आप, है ना। कई बार पेशेंट को इतनी भूख लगती है, जब आप एब्डोमिनल ट्रैक की वहाँ पर स्टडी करते हो, पेशेंट आकर बोलता है साहब मुझे इतनी खतरनाक भूख लगती है कि मुझसे सहन नहीं होता, मैं उंगली चबाने लगता हूँ, है ना। याद रखना, जितना ज्यादा खाता है उतनी ज्यादा कॉम्प्लिकेशन बढ़ जाती है, है ना। पेशेंट खुद बोलता है कि मैं जितना ज्यादा खाना खा रहा हूँ सर उतनी ज्यादा मुझे तकलीफ हो रही है, है ना। अगर खाना नहीं खाता है मुझे हेडेक होता है, और खाना खाता हूँ मेरी तकलीफ बढ़ जाती है। याद रखना दोस्तों, जब कुछ और खाने के बाद थोड़ा सा भी अगर कुछ खाता है दोस्तों, खाना खाने के बाद उसको भरा भरा सा महसूस होता है, यानी लोअर एब्डोमेन में इतनी गैसेस होती है, इतना फ्लैचुलेंस होता है दोस्तों, काफी ज्यादा इकट्ठा हो जाता है, है ना। इसी के कारण लगातार एब्डोमेन में क्या महसूस होता है, ग्रम्बलिंग साउंड, है ना, क्रैकिंग साउंड नजर आता है, जो फर्मेंटेशन को वहां पर फर्मेंटेशन को प्रमोट करता है, जिसके कारण फ्लैचेस की शिकायत हो जाती है दोस्तों, ठीक है। याद रखना, फ्लैचेस के और इरेक्टेशन के द्वारा दोस्तों उसके बाद भी रिलीफ नहीं होता, कंटिन्यू ये सिम्टम्स बना रहेगा, रिकरेंटली वहां पर बार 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 ये प्रोसेसेस आपको होती रहेगी, तब वहां पर महसूस होता है कि भाई बहुत बड़ी कॉम्प्लिकेशन यहाँ पर तो डेवलप हो गई, है ना। इसीलिए याद रखना दोस्तों, लाइकोपोडियम पेशेंट हमेशा जो होता है बेल्चिंग करता है, डकार लेता रहता है। अगर कोई पेशेंट बोलता है कि साहब इसको बहुत ज्यादा डकार आती है, आपकी मेडिसिन सेलेक्ट हो जाना चाहिए, आप तुरंत वहां पर सेलेक्ट कर लीजिए कि यहाँ पर इसको बेल्चिंग हो रहा है, है ना, इरिटेशन सोर हो रहा है, एक्रिड हो रहा है, है ना। याद रखना दोस्तों, सोर स्टमक, बिल्कुल आपको स्टमक गरम गरम, है ना, सोर वॉमिटिंग, कड़वी कड़वी वॉमिटिंग नजर आएगी, फ्लैचेस इरेक्टेशन, लगातार मुंह में से पानी आ रहा, इधर पीछे से गैसेस पास हो रही है, चेस्ट के लेवल पर हार्ट बर्निंग होता है, है ना, लगातार वाटर ब्रश पाया जाता है, कोल्ड ड्रिंक्स अगर लेता है उसके द्वारा, कोल्ड ड्रिंक्स के द्वारा लगातार बढ़ता है, है ना। याद रखना दोस्तों, प्राय जितनी भी गर्म ड्रिंक लेता है उसके कारण उसको तुरंत आराम हो जाता है, और ये सभी तकलीफ उसको मैक्सिमम चार से आठ बजे के दोपहर के दौरान वहां पर शाम तक बहुत ज्यादा एग्रावेट करती है। अगर ये एग्रावेट करती है तो आपका प्रोटोकॉल सिलेक्ट हो जाना चाहिए एस टू। आपको याद हो मैंने कहा था ये सारे सिम्टम के लेवल पर मैंने कहा था S two C ten L one F one B D five globules, मैंने कहा था ना गैस्ट्रिल्जिया, गैस्ट्राइटिस, एब्डोमेन पेन होना, फ्लैचुलेंस होना, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट नहीं होना, है ना, इस सब का सब कंक्लूसिव पार्ट यहां से निकल कर आता है, है ना। याद रखना, आप देखो मैंने कहा यहां पर कॉन्स्टिपेशन डेवलप हो गया, है ना। आपको याद रखना है दोस्तों, इन्फेंट्स में जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं, लाइकोपोडियम होम्योपैथ के डॉक्टर दो ड्रॉप डेली दे देते हैं, है ना। याद रखना दोस्तों, यहाँ तो एस टू है, कॉम्बिनाइंड रेमेडी है, और जो कॉम्प्लेक्स रेमेडी है तो याद रखना ये दो ड्रॉप डेली देने पे कॉन्स्टिपेशन तोड़ देती है, है ना। रेक्टम कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है दोस्तों और प्रोट्रूड हो जाता है, बाहर निकल जाता है स्टूल के पासिंग के दौरान देखो, जिसके कारण वहां पर जो, जो लिगामेंट्स होते हैं वो लूज होकर बाहर निकलने लगते हैं, पाइल्स का डेवलपमेंट हो जाता है, प्रोलेप्स ऑफ एनएस हो जाता है, है ना। सभी लेवल पर आप लाइकोपोडियम का उपयोग कर सकते हो, ठीक है। पाइल्स के डेवलपमेंट में भी मैंने आपको बताया था, अगर किसी को वर्ड्स मस्सा डेवलप होता है दोस्तों, S two C four A two L one when one thirty potency, सबसे टॉप रेमेडी होती है, है ना। अगर आपको ये नहीं देना, आप उसको डी फोर में बना के दे दो, S two C four A two L one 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 equal quantity में बना के पांच एम एल दस एम एल दे दो। उसको कहिए रोज एक लीटर पानी ले, उसमें टोटल पांच ड्रॉप डाल लें, ठीक है, पांच ड्रॉप डाल ले और उसको मैक्सिमम एक एक कप दिन में तीन बार पिए, खत्म हो जाए और डाल ले, और इसी प्रकार लेते जाए। दिन भर में तीन टाइम एक एक कप पिलाना दोस्तों, क्या शानदार रिजल्ट आता है, मस्त से पता ही नहीं चलते कहां से आए थे कहां चले गए, है ना। करके दे। प्रॉब्लम आ रही है दोस्तों, कोई बात नहीं, चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलिए दोस्तों हम इसको आगे बढ़ाते हैं। तो ये कैरेक्टर नजर आता है, है ना। इंटरनेट थोड़ा सा फ्लक्चुएट हो रहा है दोस्तों, अभी भी प्रॉपर चालू नहीं हुआ है, लेकिन कोशिश कर रहे हैं हम, ठीक है। तो याद रखिए दोस्तों, जब भी एसिड वेपर ऊपर की तरफ आता है और इस वेपर के कारण अगर कोई कॉम्प्लिकेशन नजर आती है, हम लोगों का पहला प्रोटोकॉल यहाँ पर सिलेक्ट हो जाता है कि भाई ये जो कंडीशन है ये उस कंडीशन के कारण देखने को मिल रहा है, है ना। और अगर आप यहाँ पर शुरुआत करते हो तो जितनी भी कॉम्प्लिकेशन राइट साइड से शुरू होकर लेफ्ट साइड की तरफ जाती है दोस्तों, यानी याद रखिएगा म्यूकस मेम्ब्रेन आप जब ऑब्जर्व करते हो ना, आप बोलते हो पेशेंट को आकर जीबान बाहर निकालते हो, है ना, आप देखते हो ब्राउनिश कलर का रेड कॉलोन, है ना, आपको रेड कलर के नजर आती है दोस्तों म्यूकस मेम्ब्रेन। गले में ऐसा लगता है जैसे किसी ने बांध के टाके लगा दियो, स्टिचिंग पेन होता है, है ना। ज्यादातर ये तकलीफ शाम को चार से आठ बजे के नजर आती है दोस्तों। और जब आप सोते हो और सोने के बाद में आप जब ठंडा ठंडा पानी कोल्ड ड्रिंक पी लेते हो दोस्तों, आप देखो आपको तकलीफ बढ़ जाती है, और जहां गर्म पानी पीते हो आपको तकलीफ घट जाती है, है ना।
सेम कंडीशन मुझे होती है दोस्तों, एज इट इज कंडीशन। मैं इसीलिए चाय कम पीता हूँ, मैं इसीलिए कोल्ड ड्रिंक्स, खट्टी चीजें कम खाता हूँ। अगर किसी भी चीज में हो गई मुझे थ्रोट इरिटेशन हो जाता है, याद रखना गैस्ट्राइटिस के लेवल पर, ठीक है, भूलना नहीं। अगर एस टू की बात करें, न्यूमोनिया में याद रखिएगा, कभी मत भूलिएगा, न्यूमोनिया में अगर एस टू भी दे दिया ना तो पेशेंट बहुत तेजी से रिकवर होता है, है ना। न्यूमोनिया की किसी भी कंडीशन में एस टू कभी फेल नहीं होती, यानी लाइकोपोडियम कभी फेल नहीं होती है दोस्तों, याद रखना। न्यूमोनिया के तमाम केसेस के लेवल पर लाइकोपोडियम फेल नहीं होती है दोस्तों। यही कारण है जिन न्यूमोनिया के केसेस में ट्रीटमेंट नहीं होता है, अर्थात जिनको रेजोल्यूशन देर से होता है, भाई मॉडर्न साइंस के कई धुरंधर डॉक्टरों से ट्रीटमेंट कराने के बाद पेशेंट हमारे पास आता है, है ना। अगर उसके बाद आता है और अगर वो पेशेंट को रिकवरी नहीं होती है, आप याद रखिएगा बहुत फायदेमंद है एस टू। अर्थात साधारण जितने भी एडवांस स्टेजेस में इंडिकेट होती है दोस्तों, जब बहुत ज्यादा तकलीफ बढ़ चुकी है ऐसे केसेस में, इसलिए राइट लंग यदि राइट साइड में है ना, याद रखना दोस्तों, यदि यहां पर राइट साइड में अगर यहां पर आप एडवांस स्टेज में देख रहे हो दोस्तों, जिसमें याद रखना जब आपको गहरी गहरी है ना होलो सॉफ्टनिंग कफ होता, गहरी गहरी सांस सांस आ चल रही है, आपको डिस्निया हो गया, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग हो रही और कफ निकल रहा है, है ना, लार्ज क्वांटिटी में thick greenish yellowish purulent mucus अगर निकल रहा है दोस्तों, तो याद रखना एकदम फर्ट वहां पर आपको जो है एकदम फोर्टी डर्टी स्पूटम निकलता हुआ नजर, बिल्कुल गंदा गंदा गंदला कलर का वहां पर स्पूटम जब निकलता है दोस्तों, तो इस दौरान आप पेशेंट के फेस को देखिएगा, है ना, पेशेंट का फेस एकदम साइनोज्ड हो जाता है, आपको लगना चाहिए कि इसको ऑक्सीजन लेवल कम मिल रहा है, एकदम गहरी गहरी अनहेल्दी कॉम्प्लेक्शन आपको नजर आएगा उसका, एकदम कोल्ड फेस होता है, ठंडा ठंडा, आप देखो फेस ठंडा, राइट साइड और लेफ्ट साइड के लेग्स देखो आपको डिफरेंट नजर आएगा टेम्परेचर का। इसीलिए दोस्तों जितनी भी कॉम्प्लिकेशन राइट साइड से जुड़ी होती है वो शाम के समय यानी चार बजे से आठ बजे तक ही लाइकोपोडियम के लेवल पर बड़ी भी मिलती है दोस्तों, ठीक है, इसलिए याद रखना इसका बहुत बड़ा रोल होता है। अगर आप स्टोन की बात करेंगे, यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस की बात करेंगे तो आप भूल नहीं सकते दोस्तों, राइट साइडेड रीनल कॉलिक में सबसे ज्यादा बेनिफिशियल है। आप किडनी का अगर सिलेक्शन करते हैं तो राइट साइड में S2 का, लेफ्ट साइड में किडनी में S1 का रोल होता है दोस्तों। यदि राइट किडनी से लेकर यूरेटर तक ड्राउनिंग पेन हो रहा है, है ना, बहुत ही ज्यादा उसको यहां पर डर्टिंग पेन हो रहा है दोस्तों। कई बार ऐसा होता है कि बच्चे जो है ना पेशाब करने के पहले रोते हैं, उसके बाद पेशाब करते हैं, है ना, और पेशाब करने से डरते हैं वो, क्यों? क्योंकि यूरिन में हल्का हल्का रेड सेंड पाया जाता है दोस्तों, यानी यूरिन डार्क रेड या एल्बुमिनस होती है, उस कंडीशन में रामबाण मेडिसिन है, आप इसका उपयोग करके देखेगा, बहुत ही जबरदस्त फीडबैक आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। याद रखना यूरिन बहुत कम होगी, है ना, अब यूरिन कम होगी तो आपको याद रखना है दोस्तों कि जब भी आप यहां पर यहाँ पर आप हमेशा याद रखिएगा दोस्तों, जब कभी भी कोई कॉम्प्लिकेशंस आपको नजर आती है जिसमें यूरिन बहुत कम होती है, है ना, इसीलिए तो आप क्या प्रोटोकॉल तय करते हो, मैं प्रोटोकॉल भी आपको समझाते जा रहा हूँ। S two, C two, C seventeen, vein one B, है ना, इसको बोलते हो आप डी फोर में ले लो, आर एस भेज दीजिए, फ्रिक्वेंटली दीजिए। ये एक ऐसा कॉम्प्लिकेटेड प्रोटोकॉल है जो किडनी का स्टोन कहीं पर भी हो, किडनी में भी हो, आपके यूरेटर में हो, यूरिनरी ब्लैडर में, यूरिथ्रा में हो, ये कॉमन है मेरा। डी फोर में आर एस बेस पंद्रह पंद्रह बूंद छह से आठ बार। स्टोन को कितनी जल्दी बाहर निकालना है, देसाई सर कर रहे हैं, ठीक है, स्टोन को कितनी जल्दी बाहर निकालना है आपके पास मौजूद है दोस्तों, ठीक है। इसलिए याद रखना, यदि किसी को कोपियस और फ्रिक्वेंट यूरिन होती है, है ना, नाइट में होती है, बहुत ज्यादा बैकएक हो रहा है, पेशेंट बिल्कुल ऐसा मूड रहा है, है ना, उसको बहुत सीवियर बैकएक हो रहा है, है, पेशाब कर लेगा ना, उसके बाद उसको स्वयं ही शांति हो जाएगी, हाँ यार मुझे अब बहुत रिलीफ है, है ना। यूरिनेशन के पहले पेन होना, शाम को चार से आठ बजे पेन होना, और स्पेशली दोस्तों वहां पर हमेशा याद रखना रिकरेंटली तकलीफ होते रहना, लगातार ये तकलीफ होती रहेगी। आप मान के चलिए उन तमाम केसेस के लिए यूरिन के फ्लो को बढ़ाकर वहां पर पूर्ण रूप से ग्लैंडुलर सिक्रेशन को बढ़ाकर शानदार रिजल्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। याद रखना दोस्तों, हमने एस्पर्मेटिन मैंने आपको बताया था, है ना। जब आप किसी लेवल पर कोई भी फंक्शंस की स्टडी करते हो, है ना, वो फंक्शन आपको याद रखने की जरूरत है। सेक्सुअल फंक्शन के रूप में देखते हो आप कि एस टू यानी लाइकोपोडियम जो होती है, मेल यंग मैन की इंपोटेंसी। यंग मैन क्या करता है, मैस्टरबेशन करता है, हस्तमैथुन करता है, है ना। जो पेनिस क्या होता है, बिल्कुल स्मॉल हो जाता है, रिलैक्स हो जाता है, कोल्ड हो जाता है, है ना। बूढ़े व्यक्तियों में स्ट्रांग डिजायर होती है, है ना। बूढ़े लोगों में क्या होगा, वैसा का वैसा कैरेक्टर आएगा, स्ट्रांग डिजायर होती है, किंतु इम्परफेक्ट इरेक्टेशन होता है। आप बूढ़े लोगों में देख लो, जिन्होंने बहुत ज्यादा हस्तमैथुन किया उन लोगों में देख लो, तो याद रखना दोस्तों सी टू जी और एस टू यहाँ पर आर ई, ये बहुत बड़ा प्रोटोकॉल हो जाता है, है ना। याद रखना सी टू किसी भी प्रकार के मेंस्ट्रुएशन के साइड इफेक्ट को दूर करता है और एस टू स्पेशल वहां पर दोस्तों स्टिमुलेट करता है पर्टिकुलर, अ, आपके लाइकोपोडियम के माध्यम से पूर्ण रूप से आपके डाइजेस्टिव ट्रैक्ट को, ठीक है, आपके पूरी रूप से ग्लैंडुलर स्ट्रक्चर को, ठीक है। तो याद रखना दोस्तों, जब भी किसी प्रीमेच्योर एजुकेशन के पेशेंट को देखते हो, है ना, पेशेंट बिल्कुल डिप्रेस्ड हो जाएगा, है ना। याद रखना ओल्ड पीपल में जिनमें प्रोस्टेट इनलार्जमेंट हो जाता है उसमें लाइकोपोडियम का बहुत बड़ा रोल है, यानी एस टू का बहुत बड़ा रोल आपको वहां पर देखने को मिलेगा। इसलिए फीमेल के लेवल में जाते हो तो वेजाइना में बहुत ज्यादा ड्राइनेस नजर आएगी, है ना। और जब वेजाइना में ड्राइनेस नजर आती है, इसके कारण जब इंटरकोर्स किया जाता है, कॉइटस किया जाता है, उसके पहले और बाद में बहुत पेनफुल कंडीशन हो जाती है। यही प्रोटोकॉल, बस एक अंतर है, यहाँ एस टू आ रही है, वहां पर एस टू बी है, ठीक है। S two B, S two L one B, C two N one G, याद रखना ये प्रोटोकॉल आम है। यहाँ पर एस टू बी का बहुत बड़ा रोल हो जाएगा। अकॉर्डिंग टू कंडीशन प्रोटोकॉल को वहां पर ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। आप जो वहां पर ऐड करेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। कई बार ऐसा होता है दोस्तों, स्टूल करते समय वेजाना से ब्लड भी आता है, है ना। याद रखना ये एक बहुत कॉम्प्लिकेटेड कंडीशन होती है। यानी लेडीज स्टूल पास कर रही है, कॉन्स्टिपेशन है, उस दौरान उसके वेजाना से ब्लड आ रहा है। याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूं। एस टू यानी lycopodium is one of the top most medicine to select that type of cases, याद रखना। यही नहीं, अगर मैंने कहा था फाइसोमेट्रा, अगर आपने नाम सुना हो, परसों मैंने बताया था सैटरडे के दिन, फाइसोमेट्रा। फाइसोमेट्रा का मतलब होता है दोस्तों वेजाना से फ्लेचुअस पास होता है, है ना। यहां पर वेजाना से बहुत ज्यादा फ्लेचस पास होता है और ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड होता है दोस्तों, याद रखना। जब ये कंडीशन आप देखते हो बहुत पेनफुल कंडीशन हो जाती है। और यही कारण है दोस्तों, जब बहुत फ्लैचस गैसेस पास होती है महिला को बहुत अनइजीनेस फीलिंग होती है, है ना। लेकिन याद रखिएगा, ये ट्रीटमेंट केवल और केवल एक इलेक्ट्रोहोम्योपैथ डॉक्टर बहुत पॉजिटिव अप्रोच के साथ कर सकता है, अन्यथा एक एलोपैथ डॉक्टर तो केवल पैसा लेता रहेगा, रिजल्ट कुछ नहीं दिखाएगा, बिकॉज उसके पास कुछ है नहीं, कुछ भी नहीं है। केवल इलेक्ट्रोहोम्योपैथ होम्योपैथ डॉक्टर के पास ये है, अगर उसको पता है तो बहुत इजीली सेलेक्ट करेगा। याद रखना, अगर एक बच्चे को आप देख रहे हो, एक एडल्ट फीमेल आपने सब बात कर ली, उनमें देख रहे हो ये सारे सिम्टम, लेकिन एक बच्चा अगर आपको नजर आ रहा है और उस बच्चे का आपको ट्रीटमेंट करना है, बच्चे के माँ बाप लेकर आए और वो बोलता है कि ये बच्चे देखो सर ये बूढ़ा बूढ़ा लगता है, है ना, ओल्ड लुकिंग बेबी नजर आता है दोस्तों, बहुत ज्यादा दुबला पतला होता है, इमिशिएटेड होता है, लेकिन हेड अच्छे से वहां पर डेवलप होता है। उसका हेड बड़ा है लेकिन बॉडी उसके अकॉर्डिंग नहीं है, है ना। ऊपरा शरीर इमिशिएटेड, जितना भी ऊपरी का शरीर है उसका नजर आ रहा है, इमिशिएटेड होता है दोस्तों, है ना। निचला भाग ड्रॉप्सिकल होता है, सूजा हुआ। ऐसा बच्चा बहुत ज्यादा चिड़चिड़ा इरिटेटेड होता है, है ना, हमेशा क्रॉस चलने वाला होता है, अगली कुरूप होता है, यानी प्रॉपर सुंदर नहीं होता, है ना, चीखने चिल्लाने वाला होता है दोस्तों, दिन भर रोएगा, दिन भर रोएगा, रात भर सोएगा। याद रखना, दिन भर रोएगा, रात भर सोएगा। चिल्ड्रन की हमेशा नाक देखो दोस्तों, नाक नाक से सुड़कता रहेगा, यानी कोई भी चीज वो नाक से अंदर खींचता रहता है। और यही कारण है दिन भर जब वो इरिटेशन करता है नोज की म्यूकस मेम्ब्रेन को, रात में नाक बंद हो जाती है, है ना। मुंह से सांस लेगा और सांस लेने के दौरान वहां पर दोस्तों नाक को लगातार बच्चा इस प्रकार से नाक को रगड़ता रहता है। वो बता नहीं पाएगा, क्या बताएगा वो, उसको समझता थोड़ी है, वो बार बार नाक को ऐसा करता रहेगा। आप समझ जाइए कि मुंह से सांस ले रहा है, है ना। आप देखिए सोने के दौरान वो बार बार नोज को रब करेगा, है ना। याद रखना दोस्तों, पेट जब भरा होता है दोस्तों तो उसके बाद वो पेट उसका फूला हुआ लगता है, यानी पेट ऐसा लगता है कि बिल्कुल फूल गया है, है ना। इसीलिए बच्चा जब प्रेशर इफेक्ट आता है और पेशाब करने की कोशिश करता है तो पहले रोता है, क्योंकि यूरिन में रेड सैंड पाया जा रहा है, है ना। डायपर पर आप देखो लाल लाल रंग के दाग लग जाएंगे, है ना। ये बहुत बड़ा कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है जो आपको देखने की जरूरत है, ठीक है। याद रखना स्वीट थिंग्स की बहुत डिजायर होती है। यहां पर जो है मीठा जो होता है ऐसे बच्चों को बहुत पसंद होता है, और जितने भी वर्म इन्फेस्टेशन होता है सारे कॉम्प्लिकेशन यहाँ पर नजर आते हैं। अब भाई वर्म का अगर नजर आता है तो लाइकोपोडियम से क्या लेना देना दोस्तों। याद रखना जब नक्स वोमिका लाइकोपोडियम के कैरेक्टर को मिलाए जाएंगे ना तो आपको नजर आएगा कैमोमिला का गुण, और कैमोमिला जब आप पढ़ोगे तो बता दोगे पेट का दर्द बंद हो जाता है, है ना। एस वन सी फिफ्टीन दे दो, पेट का दर्द बंद हो जाएगा। वही कैरेक्टर जो नक्स वोमिका अलग है, लाइकोपोडियम अलग है, दोनों को कंबाइन किया, एस वन सी फिफ्टीन दे दो, दोनों के गुण एक में आ गए, है ना। लेकिन अगर यहां पर आपको सीना यानी कि पेट के कीड़े मारने के लिए ऐड करना है, एफ टू ऐड कर दीजिए। वही कैरेक्टर जो सीना में है एफ टू को ऐड करने से S one C fifteen F two के लेने से ट्रायंगल बना के आप वर्म को भी ठीक कर सकते हो। ये सारे तीनों नहीं लेना, सेनिक्यूला में तीनों के सिम्टम मिले हुए हैं, लेकिन याद रखना सेनिक्यूला लाइकोपोडियम के ठीक अपोजिट होता है, बिल्कुल विपरीत काम करता है। इसलिए यहां पर हमें समझना जरूरी है कि ये प्लांट्स जो कैरेक्टरिस्टिक बिहेव दर्शा रहे हैं वो क्या होता है, है ना। इसीलिए लाइकोपोडियम का जब आपने कैरेक्टर पूरा पढ़ा, मैंने आपको जो बताया, ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल्स होते हैं दोस्तों। तो ये इंपॉर्टेंट रूल्स आपको बताते हैं कि इनका कैरेक्टरिस्टिक बिहेवियर क्या होता है, है ना। इनका कैरेक्टरिस्टिक बिहेवियर बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आप देखो, मैं दोनों का डिफरेंस आपको बता देता हूं तो आप लोगों को, बहुत सारे लोगों को समझ में आएगा। नक्स वोमिका लेफ्ट साइडेड रेमेडी है, लाइकोपोडियम राइट साइडेड रेमेडी है, दोनों को देख लिया आपने, है ना। लेकिन याद रखिएगा दोस्तों, जब भी नक्स वोमिका के बात आएगी ना, बहुत ही बाइटर टेस्ट होता है, बहुत बाइटर, कड़वा। और जो टेस्ट जो होता है लाइकोपोडियम का सोर होता है, एकदम सोर टेस्ट होता है दोस्तों, ठीक है। Nux vomica left sided, lycopodium right sided remedy है, है ना। अब सर्दी तो दोनों को होगी, है ना। याद रखना, आप कैसे सिलेक्ट करोगे भाई, है ना। आपको सिलेक्ट करना है कि पेशेंट को जब आप प्रोटोकॉल देना है सर्दी के, तो आप क्या देंगे, है ना। अब दोनों में डिफरेंस देखिएगा आप।
यहां निकालिए S one, C one, A one, F one, P one, है ना, पी थ्री, वर वन, आर ई, है ना। यहां पर दे दीजिए आप इसको थर्ड में या डी सिक्स में। यहां पर S two, C two, A two, F two, वर टू, है ना, बी यहां पर दे दीजिए। ठीक है, याद रखना ये दोनों एक्यूट कैरेक्टर की जितनी भी प्रॉब्लम्स होती है, जिनको सर्दी खांसी बुखार होता है, आप S two, C two, A two, F two, वर टू, बी की आप वहां पर ग्लोबल्स बना लीजिए। कोई भी व्यक्ति जिसको एक्यूट इन्फेक्शन होता है, इन्फ्लामेशन के साइन पाया जाता है, उसमें कंजेशन पाया जाता है, इसलिए बी शामिल किया गया है ना। और ये जितनी भी म्यूकस मेम्ब्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स होती है वहां पर बहुत अच्छा काम करता है। तो ये लेफ्ट साइड के लेवल पर, ये राइट साइड के लेवल पर, याद रख लेना, ये लेफ्ट साइड के लेवल पर, ये राइट साइड के लेवल पर। यदि कोराइजा वाटरी होता है, कई पेशेंट आएंगे एलर्जी के लेवल पर और वो कहेंगे कि मुझे जो नाक से बहुत ज्यादा छींकें आ रही है, स्नीजिंग आ रही है, लेकिन जो कोराइजा हो रहा है पानी टपकता ही रहता है, है ना। याद रख लेना, ये है प्रोटोकॉल एस वन। दूसरा, जब पेशेंट आकर बोलता है कि नहीं साहब मेरे को जो कोराइजा हो रहा है ना बहुत ठीक हो रहा है, गाढ़ा गाढ़ा निकल रहा है, याद रखना वो लाइकोपोडियम का कैरेक्टर है। ठीक है, अगर किसी को लिक्विड जैसा कोराइजा हो रहा है, वाटरी कोराइजा हो रहा है, ये टिपिकल कैरेक्टर नक्स वोमिका का है। लेकिन लाइकोपोडियम का कैरेक्टर आप देखोगे थिक डिस्चार्ज होता है, है ना। याद रखना, जब नक्स वोमिका के कैरेक्टर देखोगे ना, उसका बहुत साल्ट प्रेजेंट होता है, नमक बहुत ज्यादा डिजायर होती है उसको, है ना। लेकिन लाइकोपोडियम में मैंने बताया आपको, उसको मीठे की डिजायर होती है, है ना। यानी नक्स वोमिका जो होता है ना, मसालेदार चटपटी चीजों खाने का शौकीन होता है, लेकिन जो लाइकोपोडियम होता है ना, मीठी मीठी चीजें खाने का शौकीन होता है, है ना। नक्स वोमिका वाइन की डिजायर रखता है, है ना, उसको तो वाइन चाहिए, एक नहीं दो, अद्धे से काम नहीं होता, मुझे तो बड़ा चाहिए, है ना, याद रखना। लेकिन जो लाइकोपोडियम होता है उसमें ऐसी कोई डिजायर नहीं होती, याद रखना दोस्तों, कभी डिजायर नहीं होती। ठीक है, गैसेस ट्रेवल अपवर्ड, यदि आप देखोगे दोस्तों कोई भी नक्स वोमिका का पेशेंट है, यदि ऊपर की तरफ लगातार डकार आती रहती है, नक्स वोमिका बेस्ट रेमेडी। याद रखना, अगर किसी को ऊपर डकार आती है, नक्स वोमिका बेस्ट रेमेडी। यदि किसी को नीचे की तरफ गैसेस पीछे की साइड से पास होती है, लाइकोपोडियम बेस्ट रेमेडी। ये डायग्नोस्टिक टूल है, हम पढ़ेंगे नहीं जब तक प्रोटोकॉल कैसे सीखेंगे भाई, है ना। बहुत सारे लोग इसीलिए फेलियर हो जाते हैं इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में, लेकिन इजी है, बहुत इजी है, है ना। याद रखना, नक्स वोमिका हमेशा स्टिमुलेंट की डिजायर प्रस्तुत करता है, यानी कुछ न कुछ ऐसी चीज दो मुझे कि मुझे स्टिमुलेंट होता रहे, है ना। चाय दे दो, कॉफी दे दो, ड्रिंक दे दो, कोल्ड ड्रिंक दे दो, ये स्टिमुलेंट होता है, इनकी डिजायर होती है। लेकिन लाइकोपोडियम में ऐसी कोई डिजायर नहीं होती, है ना। याद रखना दोस्तों, ऐसा कोई डिजायर नहीं होता। नक्स वोमिका बिल्कुल क्वेलसम होता है, यानी झगड़ालू होता है, अपनी चीज नहीं मिलने पर तुरंत झगड़ा कर लेता है, तुरंत। लेकिन जो लाइकोपोडियम होता है ना, माइल्ड होता है।
कंडीशन देख के काम करता है, क्योंकि इंटेलिजेंट होता है, है ना। याद रखना नक्स वोमिका से ज्यादा इंटेलिजेंट होता है लाइकोपोडियम, सेंगवाइन टेम्परामेंट, है ना। इसलिए ये एकदम माइल्ड कैरेक्टर का होता है, इतना ज्यादा वहां पर शो अप नहीं करता, है ना। नक्स वोमिका का पेशेंट चिली होता है, ठंडा होता है, लेकिन याद रखिएगा जो लाइकोपोडियम का केस होता है, लाइकोपोडियम का जो पेशेंट होता है दोस्तों, याद रखना बहुत ज्यादा हॉट होता है, है ना, बहुत ज्यादा हॉट होता है। और यही कारण है बहुत सारे कैरेक्टर में आपको देखने को मिलेगा, है ना, बहुत सारे कैरेक्टर को देखने को मिलता है कि ये जो कंडीशन होती है बहुत बड़ी कंडीशन के रूप में सामने आती है। जब नक्स वोमिका का पेशेंट देखते हो ना, हमेशा प्यासा रहता है, थर्स्टी रहता है, बिल्कुल जरा सा कुछ हुआ ला, ला पानी दो यार, और हमेशा ज्यादा करेगा फ्रिज का पानी दे दो, कोल्ड ड्रिंक दे दो, है ना, हमेशा याद रखना। लेकिन जो लाइकोपोडियम होता है थर्स्टलेस होता है, पानी दो नहीं दो कोई सा भी दो चल जाएगा, लेकिन उसको पानी की इतनी प्यास नहीं लगती, ठीक है, ये कैरेक्टर होता है। नक्स वोमिका हर केस में, जब आप किसी भी केस को इंट्रोड्यूस करोगे, नक्स वोमिका हर केस को फास्ट हील करता है, है ना, हर केस में फास्टिडियस होता है। लेकिन जो लाइकोपोडियम होता है बहुत स्लो होता है, है ना। नक्स वोमिका का पेशेंट हर काम को जल्दी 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 करने की कोशिश करेगा, यानी आपका ट्रीटमेंट का रिजल्ट भी जल्दी मांगेगा, याद रख लेना इस बात को। जल्दी चाहिए सर रिजल्ट, जल्दी चाहिए सर, फायदा ही नहीं हुआ, एक महीने बाद आके फायदा ही नहीं हुआ, अरे हद करते हो, है ना। धीरे धीरे काम होता है दोस्तों, तो ये हमेशा फास्टिडियस होता है, ये हमेशा स्लो होता है, है ना। नक्स वोमिका की जितनी भी कंप्लेंट होगी ना, पेशेंट को पूछ लीजिए मॉर्निंग में क्या होता है, आपकी कंप्लेंट दिन भर में कब बढ़ती है, पेशेंट बोलता है आके कि साहब मेरी जितनी भी कंप्लेंट होती है ना, मॉर्निंग में मुझे बहुत ज्यादा कंप्लेंट होती है, ठीक है। पेशेंट को आप जब बोलोगे ना, वो ये यही बोलेगा मुझे मॉर्निंग में बहुत ज्यादा कंप्लेन हो रही है, ठीक है। और जो पर्टिकुलरली दोस्तों लाइकोपोडियम का होता है वो इवनिंग में, शाम के समय मुझे बहुत ज्यादा तकलीफ होती है। एंगर जो क्रोध जो होता है नक्स वोमिका का बहुत वायलेंट होता है, लेकिन जब लाइकोपोडियम का एंगर देखोगे ना, बहुत ज्यादा सप्रेस होता है, दबा हुआ होता है। और जितनी भी डिसीज होती है ना, दबने के कारण होती है, है ना, याद रखना। इसीलिए नक्स वोमिका में ज्यादातर जो है एब्डोमिनल कंप्लेंट आती है, है ना, मोस्टली एब्डोमिनल कंप्लेंट में आपको नक्स वोमिका यूज करना है। लेकिन जब लाइकोपोडियम की बात करोगे ना, तो hollow muscular organ, glandular organ, tube नुमा स्ट्रक्चर, यानी आप लीवर देख लो, गाल ब्लेडर देख लो, किडनी एलिमेंट देख लो, जितनी भी ग्लैंडुलर कंडीशन होती है उनको देख लो, वहां पर काम आता है, है ना। याद रखना, पेंक्रियास देख लो, वहां पर काम आता है। इसलिए डायबिटीज में S two, S five, C fifteen R E, ये जो चार मेडिसिन है, इसके बगैर आप डायबिटीज को कवर नहीं कर पाओगे, है ना। इसलिए आप इनको, क्योंकि ये पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट, ये वहां के फंक्शन, ग्लैंडुलर सिक्रेशन, सब चीज को कवर करती है लाइकोपोडियम, इसलिए यहाँ पर बेटर यूज होता है, ठीक है। नक्स वोमिका का जितना पेशेंट होगा ना, लीन एंड थीन कैरेक्टर का होता है, एकदम लीन एंड थीन। और जो लाइकोपोडियम का कैरेक्टर होगा ना, वो हमेशा याद रखना थोड़ा सा थुलथुला होता है, ओबेस कैरेक्टर का होता है, है ना। इसीलिए याद रखना, जो नक्स वोमिका का पेशेंट होता है ना, क्यूरिजियस होता है, एम्बिशियस होता है, यानी महत्वाकांक्षी होता है, मुझे ये करना है, मुझे ये करके ही छोड़ना है, है ना, याद रखना। लेकिन जो लाइकोपोडियम का कैरेक्टर होता है वो कवर्डाइज होता है, यानी डरपोक होता है, टिमिड होता है, आसानी से डरने वाला होता है, जरा सा आप दुत्कार दोगे ना फट से डर के भाग जाएगा, है ना, याद रखना। और नक्स वोमिका का पेशेंट हमेशा साहसिक होता है, एक्यूट होता है, वो हर चीज का डिसीजन फास्ट लेता है, साहसिक होता है। लेकिन जो लाइकोपोडियम का कैरेक्टर होता है ना, क्रॉनिक जो होता है ना दोस्तों, यानी कायर होता है, याद रखना दोस्तों। ये नक्स वोमिका का जितना भी कैरेक्टर आएगा ना, एक्यूट कंडीशन में आएगा आपको, सारे एक्यूट कंडीशन में। जबकि जो लाइकोपोडियम का कैरेक्टर आएगा दोस्तों, ये हमेशा आपको याद रखना है दोस्तों, ये क्रॉनिक कंडीशन में आएगा। इसलिए ये सारे प्रोटोकॉल्स आपको टेबल प्रैक्टिस में पता होंगे, तभी तो आप यहाँ पर प्रोटोकॉल्स को तय कर पाएंगे, है ना। याद रखना दोस्तों, यही कंडीशन, यही कारण है कि बहुत सारे लोग टेबल प्रैक्टिस नहीं कर पाते, है ना। ये है प्रोटोकॉल्स, और यही चीज पूरे 115 प्लांट में डिस्क्रिप्शन है। पूरे 115 प्लांट के स्टडी करने के बाद आप जब कोई प्रोटोकॉल तय करोगे, you are the top most, ठीक है, आप वहां पर टॉप मोस्ट लेवल पर आओगे। अन्यथा आप कितनी भी कोशिश कर लो दोस्तों, साइंटिफिक वे में फेल हो जाओगे, आगे ही नहीं बढ़ पाओगे, क्योंकि ये रिलेशन ही ढूंढना हमारे लिए वास्तविकता है। इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में यदि हम लोग अपने कैरेक्टर को, अपने भी, हमें दूसरे से कोई लेना देना नहीं भाई, हमारी कंपटीशन हमारे खुद से है, आपसे आपकी कंपटीशन खुद से है। अगर आपके कंपटीशन, आप देखो कई एमबीबीएस डॉक्टर हर साल आपके यहाँ सामने आ जाएंगे, कई बीएचएमएस आ जाएंगे, कई बीएएमएस आ जाएंगे, लेकिन आप, आप अकेले रहोगे दोस्तों, है ना। कई इलेक्ट्रोहोम्योपैथ डॉक्टर आ जाएंगे आमने सामने, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कैरेक्टर आपका अलग ही रहना चाहिए। आपका कैरेक्टर अलग रहेगा तो कभी भी फेल नहीं होंगे, यू आर द बेस्ट, ठीक है। याद रखना, यदि आप यहाँ पर एक टेम्परामेंटल हम बात कर लेते हैं इसके साथ में, यदि आप, हम जैसे कर रहे थे कि लॉ ऑफ प्रैक्टिस क्या होता है, है ना, मैंने बहुत सारी चीजें आपको लॉ ऑफ प्रैक्टिस में बता दी थी, है ना। याद रखिए, जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी का उपयोग करना वो एक स्टिमुलेटरी इफेक्ट होता है, जो जिस नेचर की रेमेडी होगी उसकी प्लांट की प्रॉपर्टी होगी, उस प्लांट की प्रॉपर्टी और नेचर ऑफ रेमेडी के अकॉर्डिंग इलेक्ट्रिसिटी ऐड की जाती है दोस्तों। इसलिए याद रखना, यदि एक छोटा सा उदाहरण हम यहाँ पर लिम्फेटिक और सेंगवाइन की बात कर रहे हैं, यदि आपने टेम्परामेंट जो होता है सेंगवाइन को सिलेक्ट किया है, यानी आपका टेम्परामेंट सेंगवाइन है, तो एंजाइटी को ग्रुप की मेडिसिन यानी A one A two A three में से एक मेडिसिन शामिल होगी। लेकिन ज्यादातर वाई, बी और आर ई, याद रखना वाई, बी और आर ई, ये तीन, क्योंकि यहां पर सबसे ज्यादा कंजेशन मिलेगा, सबसे ज्यादा स्टिमुलेंट मिलेगा, सबसे ज्यादा रिलैक्सेशन मिलेगा, कॉन्ट्रेक्शन, रिलैक्सेशन, कॉन्ट्रेक्शन, डायलेटेशन, है ना, याद रखना। इसीलिए यहां वाई, आर ई और वी, जैसे ए वन वाई दिया बीपी कम हो जाएगा, ठीक है, ए वन बी दिया तो सर्कुलेशन बढ़ जाएगा। आपको न्यूट्रिशन अगर कहीं पर पहुंचाना है ए वन बी एड कर दीजिए, ठीक है। अगर आपको वहां पर मान लो लो बीपी हो रहा है, ए वन आर ई एड कर दीजिए, है ना। अगर ए टू के साथ आर ई करेंगे तो आप देखो जो मेटाबॉलिक वेस्ट वाला वीनस ब्लड है वो ड्रेनेज बढ़ जाएगा, है ना। अगर आप ए टू वाई करेंगे वो रिलैक्स हो जाएगा, ठीक है। यदि आपने वहां पर ए टू बी कर दिया तो देखिए पूरा गंदा वाला जो ब्लड है बहुत तेजी के साथ में फ्लक्चुएट करेगा, यानी क्वालिटी और क्वांटिटी में डिफरेंसेस आ जाएंगे, है ना। यही कारण है यदि आप 30 साल, एक जनरल 20 साल की एज मान लो, आप 20 साल से छोटे व्यक्तियों को अगर आप ट्रीटमेंट कर रहे हो और वो स्क्रोफुलोसा ग्रुप का पेशेंट है ना, तो याद रखना दोस्तों लिम्फेटिक ग्रुप का अगर जो भी पेशेंट होगा वो एक्यूट ग्रुप में शामिल होता है। यानी यहाँ पर सब एक्यूट कैटेगरी हमेशा आप याद रखना लिम्फेटिक टेम्परामेंट की होती है, लेकिन यहाँ पर एक्यूट ग्रुप में शामिल हो जाएगा। यानी इसमें जो भी रोग आएंगे सारे एक्यूट और सब एक्यूट डिसीज के आएंगे, क्रॉनिक नहीं आएंगे। लेकिन जो लोग 60 साल के ऊपर चले गए, है ना, याद रखना दोस्तों वहां पर क्रॉनिक ग्रुप के पेशेंट आएंगे। यानी उनकी जिंदगी में उन्होंने जितनी जितनी डिसीजेस को डेवलप किया है, एलोपैथ या कोई भी सप्रेशन दवाई ली है जिसके कारण डिसीज सप्रेस हो गया, उसके कारण वो कैरेक्टर डेवलप होकर आएंगे। हो सकता है हेरिडिटरी हो, हो सकता है एक्वायर्ड हो, अपने जीवन में प्राप्त किया हो, कई कारण होते हैं जो आपको देखना है, उनको दूर करना है, तब कैंसरोसा ग्रुप के मेडिसिन आपको ऐड करना ही पड़ेगा, अन्यथा पेशेंट ठीक नहीं होगा, है ना। वो मिक्स टेम्परामेंट में चला जाता है। भाई टेम्परामेंट तो दो ही है, लिम्फेटिक और सेंगवाइन, लेकिन वहां पर मिक्स्ड बन गया। अब मिक्स बन गया तो इधर नर्वाइन हो गया, इधर आपका बीलियस हो गया, है ना। तो डोमिनेंसी किसकी ज्यादा, किसमें लिम्फेटिक की डोमिनेंसी, किसमें सेंगवाइन की डोमिनेंसी, ये इंपॉर्टेंट काम होता है, है ना। इसीलिए यहां पर जब भी आपको याद रखना है, अगर कोई एक्यूट केस आता है, है ना, तो याद रखना वाई, आर ई और डब्ल्यू का रोल है। याद रख लेना, वाई, आर ई, डब्ल्यू का रोल है। लेकिन जब भी कोई क्रॉनिक केस आएगा, आपको ऑर्गन को न्यूट्रिशन और हील दोनों साथ में करना है साइमल्टेनियसली, अर्थात एक प्रोटोकॉल में बी जाएगा, एक प्रोटोकॉल में जी जाएगा, ठीक है। यहां पर इसीलिए मैं कह रहा हूं कि जब एक्यूट केस आया तो एक को स्टिमुलेंट आर ई करने की जरूरत है, एक को रिलैक्स वाई करने की जरूरत है, कभी-कभी दोनों नहीं डब्ल्यू करने की जरूरत होती है, न्यूट्रल करने की जरूरत होती है, है ना। इसलिए याद रखना दोस्तों, जितने भी एज ग्रुप के हिसाब से आप केस देखोगे, 20 से 40 साल के जो केस देखते हो ना, सब एक्यूट कंडीशन में आएंगे। 20 के नीचे एक्यूट, 20 से 40 सब एक्यूट और 60 के ऊपर जो जाएगा वो याद रखना दोस्तों क्रॉनिक में जाएगा। इसीलिए जब यहां पर आप ग्रुप वाइज जो मेडिसिन सेलेक्ट करते हो दोस्तों, तो वो याद रखना है, आप जब ऐसे केसेस को सब एक्यूट वाले को जाओगे, आपको लिम्फेटिको यानी एल वन एल टू का प्रयोग, है ना, फैब्रिफिगो यानी एफ वन एफ टू का प्रयोग, वेनेरी ग्रुप बहुत ज्यादातर आपके हर प्रोटोकॉल में ऐड करना पड़ेगा। इसीलिए आपको अगर याद हो तो मैं इतना सारा मेडिसिन जो बताता हूं ना, ये क्रॉनिसिटी के आधार पर बताता हूं। बहुत सारे लोगों ने मुझसे कमेंट्स किया है, आप तो बहुत बहुत सारी मेडिसिन बताते हो, मुझे बता दो एक्यूट केस में कितने केस देखते हो आप, है ना।
कितने केस देखते हो? दस परसेंट। नब्बे परसेंट केस क्या होता है? पंद्रह बीस डॉक्टर से गुजर के आपके पास आते हैं, है ना? सर्दी खांसी बुखार के लिए आपके पास डायरेक्ट नहीं आते। एलर्जी का जमाने भर का corticosteroid drug, dexamethasone, anti allergic, levocetirizine, तमाम गोलियाँ पाँच पाँच सात सात साल खा के आपके पास आते हैं। क्या करोगे आप, है ना? प्रोटोकॉल कैसे सिलेक्ट करोगे? दैट इज द कास्ट. इसलिए मैं ये बताता हूँ, ये टॉप क्लास मैं सब कर चुका हूँ दोस्तों, इसलिए मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। याद रखिएगा, ज्यादातर जो केस आप चिल्ड्रन के देखते हो, है ना, अब चिल्ड्रन, मैंने यहाँ वर्मन क्यों शामिल किया? कोई रोल नहीं है, लेकिन वर्मन क्यों शामिल किया, फैब्रिफिगो ग्रुप क्यों शामिल किया, पेक्टोरल ग्रुप क्यों शामिल किया? इवन यहाँ पर स्लास का भी बहुत उपयोग करना पड़ेगा आपको, वाई और डब्ल्यू का प्रयोग बहुत ज्यादा चिल्ड्रन के रेमेडी में करना पड़ेगा, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटीज के लेवल पर करना पड़ेगा। जबरदस्त फीडबैक्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। याद रखना दोस्तों, ये चिल्ड्रन के बिहाफ पर मैंने बताया है, इसलिए आपको फैब्रिफिगो, वर्मीफिगो, पेक्टोरल ग्रुप के साथ लिम्फेटिको ग्रुप और स्लास याद रखना। इलेक्ट्रिसिटीज में सबसे इंपॉर्टेंट वाई और डब्ल्यू, ये बहुत कॉमन है चिल्ड्रन के लिए। आप चिल्ड्रन के 100 में से 70 केसेस में इसको पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा, है ना। केवल 30% में आपको प्रोटोकॉल चेंज करना पड़ेंगे, ठीक है। जितने जवानी में आ जाते हैं, यौवनारंभ काल 14 साल से आप 25 साल की बात करो, जितने भी एल्डरली पेशेंट होते हैं ना, याद रखना R E stimulatory effect, healing, G के इफेक्ट और डब्ल्यू, ये तीन इलेक्ट्रिसिटी उनके हर प्रोटोकॉल में शामिल कीजिए आप, आपके रिजल्ट दो गुना बढ़ जाएँगे। क्योंकि ये वो समय है जब इन इलेक्ट्रिसिटीज की वहाँ पर जरूरत है उसको, क्योंकि उसमें जो भी रोग होंगे वो कहीं ना कहीं इनसे लिंक करेंगे, है ना। इसीलिए अगर आप यहाँ पर कैंसरस ग्रुप के लेवल पर कोई भी प्रोटोकॉल तय कर रहे हैं, है ना, अगर मैं कहूँ फीमेल का स्पेसिफिक बता दीजिए, तो मैं आपको सिंपल सी बात कहता हूँ, C one, C two, C seventeen, vein one, है ना, जी और बी, ठीक है। ये फीमेल स्पेसिफिक रेमेडी है। फीमेल के जितने भी कैरेक्टर होते हैं सब इन 5 से 6 मेडिसिन के अंदर आ जाते हैं, C one, C two, C seventeen, vein one, G, B, ये हीलिंग कैरेक्टर में। और अगर आपको मैंने फंक्शनल बताया था फर्स्ट टाइम में, आपको याद हो मैंने कहा था A three, S two, C one, L one, B, R E, ये बताया था मैंने, ये फीमेल के कैरेक्टर में मैंने बताया था आपको। ये स्पेशल दोस्तों, अगर S two, C one, L one, A three, R E का आप प्रयोग कर रहे हो, ये फंक्शनल है। और C one, C two, C seventeen, vein one, G, B, ये स्ट्रक्चरल है। अगर ये कंबाइन बनाकर आपने दे दिया, आप देख लो फीमेल का हर कैरेक्टर को आपने सबसाइड कर दिया, ठीक है। फंडामेंटल रेमेडीज, आपके कई लोग इस पूरी चीज को समझते हैं। फंडामेंटल रेमेडीज का मतलब होता है ऐसी कुछ रेमेडीज हर साइंस में मौजूद है जो कॉमन रूप से सबसे ज्यादा यूज की जाती है, चाहे टेम्परामेंट कुछ भी हो। S one, L one A three S ten, ये चार रेमेडी इलेक्ट्रोहोम्योपैथ की ऐसी है, मैक्सिमम केसेस में मैक्सिमम प्रोटोकॉल में यूज की जाती है। इसलिए आपको ये नॉलेज हो जाना चाहिए कि हमें यहाँ पर ये प्रोटोकॉल जब चेंज करना है तो किस तरह से चेंज करना है और क्या प्रोटोकॉल ऐसे दें। इसीलिए जितने चिकित्सक वो यही कहते हैं, हमने जब भी S one A three L one S ten use किया मैक्सिमम केसेस क्योर हो गए। क्यों क्योर हुए, क्यों रिजल्ट मिला? इसीलिए भैया, क्योंकि ये फंडामेंटल रेमेडीज है। सौ में से पचास डिसीज को अकेले ये चार मेडिसिन दूर करती है, है ना। यही कारण है जब आपको किसी भी एक्यूट डिसीजेस के कैटेगरी में किसी भी प्रकार का रिजल्ट ही नहीं मिल रहा है ना, चेंज ही नहीं हो रहा, क्या होगा दोस्तों, है ना। आपको याद रखना है वहां पर अगर किसी भी रेमेडी में आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो केवल डोज के चेंज करने की जरूरत है, आपके प्रोटोकॉल में चेंज नहीं होगा। इतना नॉलेज तो सबको है, है ना। अगर नेगेटिव है तो पॉजिटिव में जाइए, पॉजिटिव है तो नेगेटिव में आइए, बस इतना चेंज करने की जरूरत है। मान लो इसका छोटा सा उदाहरण मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों, यदि किसी को हैवी मेंसेस हो रहा है, किसी को हैवी मेंसेस हो रहा है, क्या दोगे आप? बहुत हैवी मेंसेस है, C one A two B, क्या करोगे बताओ? नेगेटिव, सिक्स्थ डाइल्यूशन। जनरली आप क्या करते हो, डी सिक्स सिलेक्ट करते हो, है ना, या 147 का सिक्स्थ डाइल्यूशन देना। यदि कई पेशेंट आपको ऐसे मिलेंगे जिनको C one A two B D six में दिया तब भी रिजल्ट आया, ऐसा नहीं है रिजल्ट आया लेकिन वो नहीं आया जो उसको मिलना चाहिए था, आपको भी सेटिस्फेक्शन नहीं होगा, तो आप सीधे यही सिक्स डाइल्यूशन में कर दीजिएगा आप, ठीक है। और वाटर में डिजोल्व करके घोल के दीजिएगा, जैसे ही वाटर में डिजोल्व करके देंगे ना 24 घंटे के अंदर रिजल्ट आ जाएगा, है ना। याद रख लेना दोस्तों आपको, है ना। लेकिन कोई पेशेंट ऐसा है कि यही चीज आपको मैं यही सिक्स डाइल्यूशन का रिजल्ट दिखाता हूं मैं, किसी को स्कैंटी मेंसेस आ रहा है, बहुत कम मेंसेस आ रहा है ना, किसी को बहुत कम मेंसेस आ रहा है, बहुत कम आ रहा है। अब बहुत कम आ रहा तो प्रोटोकॉल क्या सिलेक्ट करेंगे हम भाई, है ना। आपको पता है यहाँ पर ज्यादा हो रहा था तो ए टू हमने ले लिया, लेकिन यहाँ पर भाई वीनस ब्लड जाएगा ना, याद रखना। लेकिन यहाँ पर अगर किसी को मेंसेस ही नहीं आ रहा, आपने क्या करा, यहाँ वीनस ब्लड बहुत जा रहा है तो C one A two B कर दिया सिक्स में, यहाँ पर C one A one R E कर दिया सिक्स डाइल्यूशन में, लेकिन डोज कैसा दोगे, है ना। आप जब डी फोर में दोगे तो भी वही डोज मिलेगा, सिक्स डाइल्यूशन में दोगे तो भी वही मिलेगा, बिकॉज यहाँ घोल के नहीं दे रहा, डायरेक्ट ऑन टंग देना है।
है ना। डायरेक्ट ऑन टंग दीजिए, पॉजिटिव डोज दीजिए, है ना। डायरेक्ट ऑन टंग आपने यही six dilution C one A one R का जो यहाँ दिया था वही या तो डी फोर में दे दीजिए, और अगर इसी से लेना है तो डायरेक्ट पॉजिटिव डोज दीजिए, आप देखिएगा वहां पर मेंसेस खुल के आने लग जाएगा, ठीक है। स्कैंटी मेंसेस जो है खुल के आने लग जाएगा। इसीलिए प्रोटोकॉल को पॉजिटिव नेगेटिव करना यहीं का यहीं सीख लीजिए। अगर घोल के दे रहे हो याद रखिए अलग काम करेगा, लेकिन अगर आप उसको डायरेक्ट ऑन टंग दे रहे हो पॉजिटिव अप्रोच में काम करेगा, ठीक है। इसीलिए याद रखना हमेशा अगर किसी को फीवर हो रहा है, है ना, किसी को मेलेज हो रहा है, है ना, याद रखना यदि किसी को डेंगू फीवर हो गया, है ना, क्या करोगे आप, ठीक है। आपको याद रखने की जरूरत है दोस्तों, यहां पर बहुत स्ट्रांग प्रोटोकॉल आपको देना पड़ेगा। अगर ये सारी कंडीशन आती है ना तो सबसे पहले तो एफ वन आपको सिलेक्ट करना ही करना है। जो भी प्रोटोकॉल सिलेक्ट करोगे एफ वन स्टिमुलेट करना ही करना है, आर ई को स्टिमुलेट करना ही करना है, है ना। अब आप तो कह रहे हो भाई फीवर हो रहा, मेलेज हो रहा, डेंगू हो रहा, यहाँ आर ई का क्या रोल। एकोनाइट नेपेलस जब हम पढ़ेंगे ना आपको समझ में आ जाएगा आर ई से हमने फीवर भी ठीक कर दिया है, है ना। प्रोटोकॉल देते आना चाहिए। यहाँ पर एस टेन वाई का इसके साथ सपोर्ट कर दीजिए, कोई भी केस हो, है ना, चाहे फीवर हो, चाहे मेलेज हो, चाहे डेंगू फीवर हो, एफ वन आर ई को एक प्रोटोकॉल में शामिल कीजिए, दूसरे में एस टेन वाई शामिल कीजिए, आपके सारे केस ठीक हो जाएंगे, है ना, याद रखना। लेकिन अगर यही चीज टाइफाइड फीवर में आई तो, है ना, आप यहां पर इसको सिक्स्थ डाइल्यूशन में दे रहे हो, लेकिन टाइफाइड फीवर आया तो वहां पर आपको इसको फिफ्थ डाइल्यूशन में करके पॉजिटिव की तरफ जाना है, यानी इसे नेगेटिव करते जाओ, इसे पॉजिटिव करते जाओ, है ना। ये कैरेक्टर तब आप जब प्रैक्टिकल समझेंगे तब आपको नजर आएगा दोस्तों, है ना। याद रखना कोई भी अगर आप बेटर ट्रीटमेंट करना चाहते हो तो पेशेंट के टेम्परामेंट को समझो, है ना, फिर उसके बाद कैटेगरी ऑफ डिसीज को समझो कि फर्स्ट स्टेज में, सेकंड में, थर्ड में, फोर्थ में, फिफ्थ में, पांच डिसीज के जो कैरेक्टर होते हैं पांच पार्ट में डिवाइड किया इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में। जब हम पढ़ेंगे मैं बताऊंगा, पहला सेल, दूसरा टिश्यू फ्लूइड, तीसरा आपके मसल्स लिगामेंट के लेवल पर, चौथा हार्डनेस के लेवल पर, और पांचवा ग्लैंडुलर फीवर के लेवल यानी ग्लैंड्स के लेवल पर। टोटल पांच डिसीज के कैरेक्टर होते हैं। इसीलिए never mix the remedy with other system of medicine. कभी भी इलेक्ट्रोहोम्योपैथ रेमेडी को किसी दूसरे सिस्टम की मेडिसिन के साथ मिक्स करके नहीं देना, ठीक है। कई लोग, जैसे मैं हूं होम्योपैथ हूं, मैं कभी भी होम्योपैथ देता हूं तो कभी इलेक्ट्रोहोम्योपैथ के मेडिसिन साथ में नहीं देता हूं। याद रखना दोनों के कैरेक्टर अलग है वर्क करने के, इंटरफेयर होगा आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा, है ना। इसलिए do not mix the electricity, कभी भी इलेक्ट्रिसिटी को मिक्स नहीं करना जब तक बहुत इमरजेंसी नहीं हो, है ना। याद रखना आप डब्ल्यू के साथ कोई भी इलेक्ट्रिसिटी को मिक्स कर सकते हो, लेकिन वाई बी दोनों एक साथ मिक्स करा, अब आपको पता है दो इलेक्ट्रिसिटी पॉजिटिव है, दो नेगेटिव है, है ना। आपने पॉजिटिव का नेगेटिव के साथ मिक्स कर दिया तो वो सही काम करेगा क्या? नहीं ना। याद रखना दोस्तों, यहाँ सेम ग्रुप के दो मेडिसिन ऐड करने से कोई मतलब ही नहीं है, आप डबल डबल प्लांट दोगे, मान लो एस वन को एस टू के साथ मिक्स कर दिया, तो भाई ऑलरेडी आप नक्स वोमिका और लाइकोपोडियम दो अलग अलग कैरेक्टर है, है ना, बाकी आठ प्लांट तो वही है। तो आपने अगर एस वन को मिक्स किया एस टू के साथ मिक्स किया तो आठ प्लांट तो वही सोलह प्लांट हो गए, और एस वन और लाइकोपोडियम दो अलग से टोटल अट्ठारह प्लांट हो गए। तो जो है ना कैरेक्टर मिक्स्ड हो जाएगा, है ना। इसीलिए कभी भी सेम मेडिसिन को डिफरेंट ड्रॉप्स टेलअप्स, यानी एक मेडिसिन अगर आपने एक फॉर्म में ले ली तो दूसरी जो मेडिसिन है उस मेडिसिन में आप अलग मेडिसिन लीजिए, उसी मेडिसिन को उसमें दूसरी मेडिसिन में नहीं लीजिए। अर्थात ड्रॉप्स में, टैबलेट में, सायरप में अगर वो मेडिसिन मौजूद है तो आप उस कैरेक्टर को, उस डायल्यूशन को मैच नहीं करिए, उसके फंक्शन को डिस्टर्ब नहीं करिए, आप दूसरी कोई भी मेडिसिन यहाँ पर शामिल नहीं करिए, ठीक है। अगर शामिल करते हैं आपका कैरेक्टर चेंज हो जाएगा, मेडिसिन का बिहेवियर चेंज हो जाएगा, और मेडिसिन का बिहेवियर चेंज हो गया तो आपको रिजल्ट मिलना है क्या? ऑफकोर्स not, आपको कभी नहीं मिलेगा, ठीक है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं यहां से मैटिस थ्योरी की। मैटिस जी क्या कहते हैं, ठीक है। लगातार साइंटिफिक रिसर्च चालू है दोस्तों, कंफर्म होता है, हमारा विश्वास जागृत होता है जब नए नए प्रोटोकॉल्स निकल के आते हैं। हम लोग एक दूसरे की टांगे खींच खींच के ये को बहुत नीचे ले आए, बहुत नीचे ले आए दोस्तों, है ना। याद रखना हम एक दूसरे को बिल्कुल फूटी आंख नहीं भाते, है ना। कई लोग ऐसे मिल जाएंगे आपको। याद रखना रेमेडीज का सॉल्यूशन यूज करना काफी फायदेमंद है। आप उस रेमेडीज के बारे में पढ़िए, उसका सॉल्यूशन क्या है। ये प्रूव हो चुका है कि लार्ज क्वांटिटी फ्लूइड में अगर आपने ज्यादा क्वांटिटी वाले फ्लूइड में सॉलिड ड्रग की अगर स्मॉल अमाउंट भी आपने डालकर दे दी दोस्तों, ठीक है, आप देखो वो डिसॉल्व हो जाएगा। सावधानी पूर्वक उसको हिला लो, पूरे फ्लूइड में ड्रग के पूरे पार्टिकल अगर डिसॉल्व हो जाते हैं दोस्तों, इसीलिए ड्रग अपनी स्वयं की पूरी क्षमता के साथ में वहां पर मिक्स हो जाएगी तभी काम करेगी। आप उसको केवल डाल के दे दो और मिक्स कर लोगे तो नहीं होगा, है ना। याद रखना इसका मतलब ये होता है कि ड्रग्स के मॉलिक्यूल्स जो कि बार-बार कंपोज करने पर अलग-अलग भागों में बढ़ता चला जाता है, यानी आपने एक मेडिसिन बना ली, कोई बेस बना लिया, उसका बार-बार आप वहां पर उसको तोड़ रहे हो आगे, है ना, उसके हर कैरेक्टर में, हर डाइल्यूशन में एक नया कैरेक्टर निकल कर आएगा, है ना। जैसे ही सॉल्वेंट को बढ़ाया जाएगा, डिसॉल्व ड्रग के सॉलिड के रूप में वो गैसेस के रूप में कन्वर्ट हो जाता है। मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं मैटिस डाइल्यूशन थेरेपी, यानी जब यहां पर एमएमपी ग्लोबल्स आपने बनाया, इस एमएमपी ग्लोबल्स को आपने बढ़ाना है आगे, है ना, तो ये एक लिक्विड है, इस लिक्विड में आप पर्टिकुलरली यहाँ पर मेडिसिन को जब डिसॉल्व करोगे दोस्तों, तो याद रखना उसका डिसॉल्वेशन इस बात पर डिपेंड करेगा कि कभी आप कह रहे हो भाई आधा कप पानी में ले लो, वही ड्रग उतनी मात्रा में आप कह रहे हो एक कप पानी में ले लो, आप अगली बार कह रहे हो नहीं एक गिलास में ले लो। अभी मैंने कहा एक लीटर में इसकी S two C four L one when one की पांच ड्रॉप डाल दो और उसको कह दो कि दिन भर में पाँच पाँच एक एक जो है कब पहले, है ना। तो ये कैरेक्टर अलग अलग हो रहा है, लेकिन आपको यहाँ पर जानना है कि जितनी ज्यादा सॉलिड रूप से मेडिसिन को लिक्विड में घोला जाएगा वो गैसेस स्टेट में कन्वर्ट हो जाती है। और इनके बीच में जो मुख्य डिफरेंसेस होता है, सॉलिड ड्रग में जो मॉलिक्यूल्स होते हैं आपस में बहुत समीप होता है, बहुत क्लोजली पैक होता है, और दूसरी तरफ जब गैसेस स्टेट में मॉलिक्यूल्स टूटेंगे वो बहुत ज्यादा डीप में हो जाएँगे, अलग-अलग हो जाएँगे, उनमें डिफरेंसेस आ जाएँगे। और याद रखना, गैसेस स्टेट में कन्वर्ट जब मेडिसिन आप पीते हो, लेते हो, आपके बॉडी में सबसे पहले गैसेस एब्जॉर्ब होती है, याद रख लेना, सबसे पहले पहले गैसेस एब्जॉर्ब होगी, इसीलिए वो पार्टिकल जो ग्लोबुल्स के रूप में आपने चूसने को दिए वो केवल न्यूट्रिशन का जैसे काम करेगा, लेकिन जो गैसेस स्टेट में कन्वर्ट होकर जाएगा वो बहुत डीपली काम करेगा और बहुत तेजी के साथ काम करेगा। इसीलिए याद रखना, जो भी मेडिसिन डाइल्यूट फॉर्म में जाती है वो मेडिसिन बहुत पावरफुल होती है, है ना। जैसे जैसे मॉलिक्यूल्स के बीच में गैप बढ़ती चली जाएगी दोस्तों, वो टूटता चला जाएगा, वैसे ही सब्सटेंसेस का जो पेनिट्रेटिंग पावर होता है, याद रखना मैं वही चीज समझाने की कोशिश कर रहा हूं जो बहुत जरूरी है आपके लिए। अगर यहां पर जो उसका पेनिट्रेटिंग पावर है, यानी कितने डीप में कितनी तेजी से अंदर जा रहा है, कोई इतनी दूर में जा रहा, कोई इतनी दूर में जा रहा, कोई इतनी दूर में जा रहा, तो यहाँ पर जो पेनिट्रेटिंग पावर होता है वो बहुत डीप में जाता है दोस्तों, ठीक है। सॉलिड फॉर्म में दी गई रेमेडीज की तुलना में जो लिक्विड फॉर्म में आपने दी है बहुत तेजी के साथ बहुत डीप में चला जाता है, है ना, क्योंकि गैसेस स्टेट में कन्वर्ट हो गया। यही एक रीजन है दोस्तों कि जब हम यहाँ पर कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल डायथेसिस को ट्रीट करते हैं, यानी किसी भी कॉन्स्टिट्यूशन टेम्परामेंट में व्यक्ति को रोग पनप रहा है, है ना, वो बॉडी के माइन्यूट वेसल्स को भी अफेक्टेड करता है, अंदर के जो छोटी छोटी वेसल्स होती है ना उसको भी प्रभावित कर देता है। इसीलिए इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में हायर डाइल्यूशन की भी नीड से आवश्यक होती है दोस्तों। यदि किसी लार्ज ऑर्गन का अफेक्शन होता है ना, जैसे कि स्टमक का, है ना, तो पहले क्या करेंगे आप, सबसे पहले न्यूट्रिशन दीजिए। मैं किसी डिसीज को क्योर करने की क्षमता बता रहा हूं। यदि किसी लार्ज ऑर्गन का अफेक्शन होता है जैसे कि स्टमक का, तो हमें पहले मैसिव डोज देना चाहिए दोस्तों, है ना, मैसिव डोज देकर उसको राहत देना चाहिए, ठीक है। लेकिन यदि आई की किसी नर्व में अफेक्शन हुआ तो, यानी ऑप्टिक नर्व का डिटेचमेंट हो गया या उसका ब्रेकिंग हो गया या ड्राइनेस हो गई या उसमें कोई अफेक्शन हो गया, तो क्या करोगे आप? क्या D four, D five, D six, D ten तक कवर कर पाओगे? माइंड इट, है ना। ऐसी कंडीशन में पेनेट्रेटिंग पावर आपको ज्यादा करना पड़ेगा, यानी हाई डाइल्यूटेड रेमेडी का उपयोग, यानी हाईली डाइल्यूटेड रेमेडी का प्रयोग करना पड़ेगा। यानी जो भी प्रोटोकॉल सिलेक्ट करोगे नेगेटिव टू पॉजिटिव आओगे, है ना। अगर न्यूट्रिशन की जरूरत है तो पॉजिटिव टू नेगेटिव जाओगे, लेकिन सबसे पहले ऑर्गन को मैसिव डोज देकर ग्लोबल्स में जल्दी जल्दी मैसिव डोज देकर उसको न्यूट्रिशन देना चाहिए। न्यूट्रिशन देकर लड़ने की शक्ति जागृत कीजिए, ठीक बाद में करेंगे। और जब आप बाद में मोर नेगेटिव टू पॉजिटिव आते हो, पेशेंट की क्यूरिंग कैपेसिटी बढ़ जाती है और जो ट्रीट करने का जो तरीका होता है वो बदल जाता है और आपका पेशेंट रिकवरी फास्ट करता है। यही कारण है इलेक्ट्रोहोम्योपैथ की जो रेमेडीज है बहुत तेजी से काम कर रही है, बहुत डीप में काम कर रही है और होम्योपैथ को भी चिंता में डाल दिया, आयुर्वेद को भी चिंता में डाल दिया है, है ना। याद रखना एलोपैथ भी इसे रिकॉग्नाइज करने लग गए हैं दोस्तों, याद रखना आप, है ना। यहाँ पर बहुत सारे आप इसेरिन देख लो, है ना, एट्रोपिन देख लो, एट्रोपिन सल्फेट को देख लो, है ना, हाई डाइल्यूशन में यूज कर रहे हैं, है ना। याद रखना ये लोग क्या करते हैं, एक पार्ट को 5000 पार्ट में डिसॉल्व करके यूज करते हैं, है ना। याद रखना मेटी रेमेडीज को 1 या 4 में डाइल्यूट करते हैं या तैयार करते हैं, उसे हम फर्स्ट, इंटरमीडिएट, सेकंड या थर्ड डाइल्यूशन कहते हैं दोस्तों। याद रखना पहले इसके अलावा कोई डाइल्यूशन यूज नहीं करते थे मेटी जी। मेटी जी क्या करते थे, मेटीज थ्योरी देखिए दोस्तों, मेटी जी क्या करते थे, ये आपका फर्स्ट ग्लास, ये सेकंड ग्लास और ये थर्ड ग्लास, ठीक है, first, second and third glass. अब मेटी जी क्या करते थे दोस्तों, जो एमएमपी ग्लोबुल्स आपने बनाया, एक ग्लोबुल्स 20 नंबर, एक या दो ग्लोबुल्स, ठीक है, उन्होंने इसमें डाल दिया, ठीक है, चम्मच से हिला लिया, ठीक है। अब इसमें से 5 एम एल या वही चम्मच का एक चम्मच, है ना, उन्होंने इसमें डाल दिया, इसको घोल लिया, ये उनका बना फर्स्ट ग्लास, ये बना सेकंड ग्लास, है ना। अब यहां से उठाकर 5 एम एल उन्होंने तीसरे ग्लास में डाल दिया, ठीक है। ऐसे निरंतर ग्लासेस बनाते रहते थे वो, ठीक है। उसी एमएमपी ग्लोबल्स को आज भी बहुत सारे चिकित्सक मेटी थ्योरी को फॉलो कर रहे हैं और वहां पर प्रैक्टिस में अपने रिजल्ट ले रहे हैं। लेकिन ये दोस्तों केवल ऑर्गन्स के डिसीज तक सीमित है, लेकिन जब मल्टीपल ऑर्गन में आता है तब वहां पर ये रिजल्ट वरी करता है। ये जो होता है मेटी थ्योरी है, एक ग्लोबल्स या दो ग्लोबल्स, कुछ लोग दो करते हैं, कुछ एक करते हैं, यहां पर डाल दिया, घोल लिया, ये डाइल्यूट हो गया, गैसेस फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। यहां से 5 एम एल लेकर दूसरे में डाला, ये पॉजिटिव, ये न्यूट्रल, वो नेगेटिव, और उससे ऊपर जाएंगे डिजनरेटिव, डिस्ट्रक्टिव और कैंसर के लेवल पर काम करती है। मेटी जी बस ये 3 ग्लास पर काम करते थे, है ना। याद रखना दोस्तों, यही कारण है मेटी रेमेडीज 1 4 में डाइल्यूट करते हैं या तैयार करते हैं दोस्तों। फर्स्ट, इंटरमीडिएट, सेकंड या थर्ड ग्लास के रूप में डाइल्यूशन के नाम से जाना जाता है, ठीक है। पहले इसके अलावा कोई डाइल्यूशन नहीं था उनके पास, है ना, कोई डाइल्यूशन, क्योंकि उन्होंने रिसर्च ही नहीं किया।
समय ही नहीं मिला उनको। अगर रिसर्च करते हैं तो आज ये जो लोग पीठ पीछे कहते हैं ना कि हाई डाइल्यूशन नहीं है डाइल्यूशन, मैं मैं इस चीज को गलत मानता हूं कि ये गलत है। मैटी जी की थ्योरी के अनुसार distil water based medicine use करना चाहिए, लेकिन उन्होंने तो खुद ने ग्लोबल यूज किया है ना। इसलिए याद रखना दोस्तों, आज के समय में आगे भी डाइल्यूशन का यूज करते हैं, ऐसा कोई कारण नहीं है कि इसको एक ग्लोबुल्स को सिक्स आउंस वाटर में डालकर नेक्स्ट डाइल्यूशन यानी एक ग्लोबुल्स के ऊपर एक चौथाई है ना गैलन में वाटर में डाल दो। यदि जरूरत हो बहुत सारे इंटरमीडिएट डाइल्यूशन यूज करना चाहिए दोस्तों, यानी एक ग्लोबल्स एक कप में भी या एक ग्लास में भी या एक लीटर पानी में भी डालकर आप वहां पर उपयोग कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू कंडीशन। ये प्रोटोकॉल कंडीशन के अकॉर्डिंग वहां पर आपको देखने को मिलेगा, लेकिन जरूरी नहीं है दोस्तों। मेटी जी के जिस तरीके से डाइल्यूशन की तैयार किया था उस अनुपात में बरकरार रखें दोस्तों, तो इस साधारणतः एक आसान तरीके के रूप में कंडीशन के अनुसार रेमेडी देने का तरीका था। ठीक है, एक साधारण कंडीशन, उनके पास कोई पेशेंट आया, वो देख लेते थे कि ये नेगेटिव है, एक गोली डाल के दे दिया, हाँ भैया ये ले जा। ठीक है, वो फर्स्ट डाइल्यूशन यानी एक ग्लोबुल्स को एक गिलास पानी में डालकर गर्म हो या ठंडा, है ना, मीठा हो या फीका, मिल्क दूध हो, उसमें डिजोल्व कर देते थे और उसका उपयोग फ्रीक्वेंटली एक एक चम्मच करके वहां पर लगातार कराते थे फ्रीक्वेंटली। ये न्यूट्रिशन देने का काम होता था, एक एक चम्मच जल्दी जल्दी हर दस मिनट, आधा घंटा, एक घंटे के ऊपर वहां पर पिलाते रहते थे, यानी दिन भर में भी एक गिलास खत्म हो जाए बहुत है। ठीक है, कई बार ऐसा होता था एक उस फर्स्ट ग्लास से रिजल्ट आया, रुक गया, फिर क्या करते थे उसी में से पांच एम एल निकाल के दूसरे ग्लास में डाल दिया और वहां पर उसको कह दिया कि चलिए ठीक है अब आप इसको आगे से बढ़ाइए। कुछ रेमेडीज के सेकंड या थर्ड डाइल्यूशन ग्लोबल्स के द्वारा प्रिपेयर की जाती है, उनसे ही सेकंड और थर्ड डाइल्यूशन बनाया जाता है, जैसे कि फर्स्ट डाइल्यूशन बनाया था। अर्थात आपके पास अगर आरएस है तो आप इस ग्लोबल्स का फर्स्ट जो आपका डाइल्यूशन बना है इसको ग्लोबल्स में, एमएमपी ग्लोबल्स में प्रिपेयर कर लीजिए। आपका पेशेंट आया उसको डब्बी में भर के दे दीजिए, कहिए एक या दो ग्लोबल्स एक गिलास पानी में डाल दो, आप यही डाइल्यूशन उसको पिला रहे हो। आपके पास सेकंड डाइल्यूशन का प्रिपेयर है, आप सेकंड डाइल्यूशन देना उसको, आप वो ग्लोबल्स भर के पेशेंट को दे दीजिए और उसको कहिए एक गिलास पानी में डाल ले, सेम प्रोसेस फॉलो करिए। थर्ड में देना है, थर्ड का इसी प्रकार से बना लीजिए, दे दीजिए और थर्ड में उसको फॉलो कराइए। ठीक है, यहाँ पर कोई भी ऑर्डिनरी स्ट्रेंथ की ग्लोबल्स को पेशेंट के हाथ में कोई भी सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ आपको जो बनाना है वो एज इट इज बनाकर आप दे सकते हैं। हाई पोटेंसी की मेडिसिन भी इसी प्रकार से आप बनाकर यूज कर सकते हो दोस्तों। ठीक है, ये एक टेक्निक है। ठीक है, जो हमने फर्स्ट डायल्यूशन ऊपर प्रोसीजर के अनुसार आपको बताया दोस्तों, याद रखिएगा ये process according to some knowledges बनाई गई है। ठीक है, अच्छे से मिक्स करना बहुत जरूरी है, अगर आप अच्छे से मिक्स नहीं करोगे यहाँ पर आगे के जनरेशन में मेडिसिन नहीं जाएगा। ठीक है, याद रखना दोस्तों, लाइटर डाइल्यूशन या इंटरमीडिएट डाइल्यूशन यानी मेटेजी के अनुसार एक ग्लोबल्स को एक लीटर वाटर में आपने, जैसे मैंने यहाँ पर पाँच ड्रॉप का बताया, एक लीटर में एक ग्लोबल्स को डालकर दे दीजिए आप, है ना, बहुत इफेक्टिव होगा दोस्तों। आप सोच लो कितना पावर होगा, है ना, पूरा का पूरा गैसेस स्ट्रक्चर में कन्वर्ट होगा, ये एक एनर्जीज के वेव के रूप में जाएगा और बहुत डीप में वेव जाएगी दोस्तों। अगर आप फर्स्ट ग्लास में देखोगे इसकी वेव कम रहेगी, है ना, इसके कैरेक्टर में मॉलिक्यूल्स ज्यादा है लेकिन एनर्जी कम है, लेकिन जैसे जैसे आगे बढ़ाते जाओगे मॉलिक्यूल्स कम होते जाएगा, उसकी एनर्जीज बहुत स्ट्रांग होती चली जाएगी दोस्तों। इसीलिए याद रखना, इंग्लिश में देखे तो एक ग्लोबल्स को लगभग एक क्वार्ट कहते हैं, है ना, याद रखना more exactly one upon three four pint, ठीक है, आप वाटर में मिक्स करते हैं। यानी कुछ प्रैक्टिशनर पिंट डाइल्यूशन का प्रयोग करते हैं, एक ग्लोबल्स को एक पिंट में डाल दो, जबकि अन्य प्रैक्टिशनर टू पिंट का यूज करते हैं, यानी मैक्सिमम वन थाउजेंड लीटर में डाल दो या एक हजार एम एल में डाल दो, वो उसको उस अकॉर्डिंग करता है। यानी सबके अपनी थ्योरीज निकल गई। मैटी जी का एक थ्योरी था, उसके बाद में सबने अपने अपने अकॉर्डिंग थ्योरीज बना ली दोस्तों। कोई कहता है एक गिलास में डाल दो, कोई कहता है एक लीटर में डाल दो, कोई कहता है दस लीटर में डाल दो, बात तो वही है, thirty, two hundred, five hundred, one thousand, five thousand, ten thousand, तरीका वही है, लेकिन यहाँ पर उसको पोटेंटाइज कर दिया गया, स्ट्रोक दे दिए गए, तो ये होम्योपैथिकली हो गया, ये मानते हैं लोग। लेकिन याद रखिए यही प्रोसेस आप डिस्टिल वाटर में भी बना के दे सकते हैं। जितनी भी डिस्टिल वाटर के मेडिसिन आजकल स्पेजरिक में आ रही है, इसको जितना नेगेटिव करोगे उतना क्यूरिंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी, उसके बहुत शानदार क्यूरिंग कैपेसिटी बढ़ेगी। इसलिए याद रखिएगा आज के समय में जो भी boiled water, filtered water, distil water, RO water का यूज किया जाता है दोस्तों, किसी भी ग्लो-, ग्लास में ग्लोबस डालोगे दोस्तों तो याद रखना वो ग्लास पांच मिनट तक किसी भी चम्मच के द्वारा दोस्तों वहां पर घोलकर मिक्स करना है, है ना। इस पांच मिनट में उसकी जितनी भी स्ट्रेंथ होती है मेडिसिन की उस पर्टिकुलर वाटर में मिक्सअप हो जाएगी, है ना। और जब वो वाटर में मिक्स हो जाएगी वो मेडिकेटेड वाटर हो जाएगा। अब आप उसका उपयोग करिए, वो कंप्लीटली गैसेस स्टेट में कन्वर्ट हो चुका है, मॉलिक्यूल्स के स्ट्रेंथ उसमें स्टैब्लिश हो चुकी है। अब आप उसका उपयोग कीजिए, आपको रिजल्ट बहुत अच्छे देखने को मिलेंगे दोस्तों, ठीक है। तो आज का टॉपिक मैं यही रखता हूं। अगर आपको कोई भी चीज हो तो आप इसमें पूछ लीजिए। कल हम जो पढ़ेंगे दोस्तों वो एक अलग सब्जेक्ट होगा, एक अलग तरीके से उसको डिमॉन्स्ट्रेट करेंगे। अगर आपको कोई क्वेश्चन है हैंड राइज कीजिए और पूछ लीजिए दोस्तों। अगर कोई आपको पूछना है तो आप लोग पूछ सकते हो। जी Abhishek Kumar sir, Abhishek sir, Abhishek Shah, unmute कर लीजिए आप। अभिषेक शाह,
सर नमस्ते।
नमस्ते सर, बोलिए। अभिषेक शाह सर बोलिए।
नमस्कार सर।
नमस्ते सर, बोलिए, आगे बोलिए।
सर।
जी doctor Praveen Kumar sir,
hello.
Good afternoon.
Sir नमस्कार।
good afternoon. नमस्ते जी,
हाँ sir, Sir ये
Good afternoon sir.
गुड आफ्टरनून राजा सर।
जो आपका प्रोटोकॉल जो बताया सर सुबह वाला, ये अभी एस वन और एस टू का जो एस वन ये सब लिखवाए हैं सर, तो इ- इसी टाइप का जैसे ये ये ठंडे के वजह से यदि किसी को भी, जैसे एक, एक हमारे पास पेशेंट है सर, तो उसको केवल सुबह में आठ बजे तक, और जब बादल उदल छा जाता है तब, और आठ बजे के बाद धूप निकलता है तो ठीक हो जाता है, और उसको खांसी रहती है, केवल सूखी खांसी।
हम्म। एस वन पी वन दे दो आप, मैंने ये बताया आपको प्रोटोकॉल एस वन सी वन है ना, दे दो आप, ठीक है।
हाँ। ये ये डी फाइव में चलेगा सर?
हर नेगेटिव में जाइए, नेगेटिव से पॉजिटिव में।
अच्छा निगेटिव। अच्छा। और सर ये सर हमने बैक पोटेंसी मंगवाया है सर एके सर के यहाँ से, तो उसको 147 के हिसाब से तोड़ना है।
जी। सर जिससे लिया उसी से पूछो ना, मेरे से क्यों पूछ रहे हो आप, है ना?
अच्छा नहीं, वो तो वही बोले 147 से
उनसे
सर
हिसाब से कहाँ बताएँगे।
हाँ बस उन्होंने बोला जो बनाता उससे पूछो सर, बिल्कुल वही
नमस्कार।
अच्छा
बताएगा, उसकी जिम्मेदारी है, ठीक है ना जी।
ठीक है sir, thank you sir, thank you sir.
जी जी प्रवीण सर।
प्रणाम सर जी।
जी प्रवीण सर।
सर जी कह
अरे बारी बारी
जी।
रहे हैं कि एक उन्नीस साल का बच्चा है।
बोलो ना।
हम्म।
हेलो।
सर बोलिए, आगे बोलिए, दूसरे भी नंबर पे आप लोग प्रोटोकॉल पूछ रहे हैं।
सर उन्नीस साल का एक बच्चा है सर, उसका हेड से लेकर नीचे पैर के तलवे तक एक कीड़ा की तरह काटता है सर, और नींद नहीं आता रात में जब तक ये मेडिसिन सर अंग्रेजी नहीं खाता है अथी का।
ठीक है, काटने दो। सर कारण बताओ। सर डायग्नोसिस बताओ, आपका डायग्नोसिस क्या बोल रहा है?
सर ऐसे नींद नहीं आ रहा है सर।
सर डायग्नोसिस पूछ रहा हूँ, डायग्नोसिस क्या बोल रहा है आपका?
सर हमको कुछ मेंटल टाइप के कुछ अथी सर लग रहा है, अल्जाइमर ये सब तो नहीं, नहीं है।
डायग्नोसिस का मतलब समझते हो? टेम्परामेंट क्या है उसका, डिसीज क्या है, एक्यूट सब एक्यूट क्रोनिक कौन से कैरेक्टर की है? अभी तो इतना समझा, रामायण गा दिया, महाभारत में पूछ रहे हो राम
दो साल पहले का है सर।
जी सर हेलो।
की बहन सीता क्या थी?
देर से होल्ड है सर, क्रोनिक में है।
सर आप पूरा ध्यान से मुझे बताओ तो मैं आपको प्रोटोकॉल बताऊंगा, अन्यथा नहीं बताऊंगा।
जी
सर क्रोनिक
प्रोटोकॉल
सर।
में है, दो साल पहले के सर।
नया प्रोटोकॉल मत पूछो, आपको पता ही नहीं है, टेम्परामेंट भी पता नहीं है।
सर नमस्कार।
चलिए दूसरा क्वेश्चन कीजिए आप लोग।
सर नमस्कार।
नमस्ते।
आ, सर मैंने ये सी सी वन का एक फीडबैक बताना था।
जी।
पॉलीसिस्ट का एक केस है मेरे पास में।
जी।
उसको एक्चुअल में आ, मतलब ये हो रहा था कि आ, तीन से चार महीने हो गए, एलोपैथी डॉक्टर से के पास से आया था कि उसके पीरियड बंद हो गए थे, वो आ ही नहीं रहे थे।
जी।
जी।
तो अ, सर सी वन को मैंने फर्स्ट में टू हंड्रेड में दिया था तीन दिन के लिए, और उसके बाद में फिर सी वन को डी फाइव में कर दिया, और एमलिकल में मैंने सी वन और डब्ल्यू ई को अप्लाई करवाया था।
जी। जी। बहुत बढ़िया सर।
तो चौबीस से अड़तालीस घंटे में पीरियड स्टार्ट हो गए सर। और पेशेंट ने बताया मुझे कि इसके पहले कभी भी मतलब जो क्लॉटेड वगैरह है वो नहीं आ रहे थे, नॉर्मली ब्लड बस जा रहा था, पर ये मेडिसिन खाने के बाद में, और दूसरा ये भी कि जब पीरियड स्टार्ट हो जाते थे तीन चार महीने बाद में तो बंद ही नहीं होते थे।
बहुत बढ़िया। हम्म।
ये वाले प्रोटोकॉल से, सिर्फ ये वाले प्रोटोकॉल से सी वन से पीरियड ऑटोमेटिक आए और क्लॉटेड भी आए, और साथ में जो पाँच से छह दिन में पीरियड ऑलरेडी स्टॉप भी हो गया, मतलब कुछ भी नहीं देना पड़ा।
बहुत बढ़िया सर। हम्म। बहुत बढ़िया।
अ, एक
बहुत बढ़िया। सिमिसिफुगर सर, आप सिमिसिफुगर एसुमसा को पढ़ लीजिएगा, आपको सब समझ में आ जाएगा कि ये क्यों हुआ। ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक प्लांट है, है ना।
जी सर। हाँ सर, ये एक अ, छोटा सा क्वेश्चन था सर।
जी।
जी सर, एक
जी।
अ, अ, ये जो अपना स्पर्मेटोजेनेसिस के लिए जो अपन ग्लोबल्स बनाए हैं, एस
मेरे पास पेशेंट है।
हम्म।
टू सी टू वाला जो है कॉम्बो, इसको sir sixty M M P globals में मैंने प्रिपेयर किया है, तो इसको इसका डोज क्या रहेगा सर, बस वो क्लियर करना था।
हम्म। हम्म। सर जो भी डोज, जो भी डोज पॉजिटिव में होता है, टेन ग्लोबल्स फिफ्टीन ग्लोबल्स का डोज होता है मैक्सिमम।
फाइव। हाँ। हाँ सर।
अगर एक्यूट कंडीशन है तो मैसिव डोज है ना, आप मैक्सिमम छह से आठ बार दीजिए।
हाँ जी जी।
और अगर आपको लगता है कि क्रॉनिक कंडीशन है तो थ्री टू फोर डोज दीजिए।
जी।
ठीक है।
जी सर, ओके, Thank you.
जी। Ji. जी। चलिए नेक्स्ट।
हेलो। Hello sir.
हाँ जी। हाँ जी बोलिए।
हेलो। Hello sir.
जी बोलिए, एक एक करके बोलिए, फटाफट बोलिए।
Hello sir.
जी बोलिए, अतुल जैन सर बोलिए।
सर सर नमस्कार सर, वो आपने एक डॉक्टर जितेंद्र जी की बुक कही थी, वो उसका पूरा नाम क्या है सर, कहाँ पे मिल जाएगी?
डॉक्टर जितेंद्र कुमार आपको ग्रुप में डाल दूँगा, आप टेलीग्राम में जुड़े या व्हाट्सएप पे जुड़े हुए हैं उनसे आप।
सर टेलीग्राम में।
ठीक है, मैं नंबर डाल दूँगा उनका भी, ठीक है। उनसे आपको ठीक।
ठीक है सर, थैंक थैंक यू.
हेलो सर।
हाँ जी।
मे, मेरी मिसेज को सर क्रोनिक कॉन्स्टिपेशन की दिक्कत है। S ten C ten S लास सारा चला के देख लिया डॉक्टर साहब, कोई आराम नहीं आ रहा लंबे टाइम से।
हम्म।
पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन भी अ, ना जाए तो ना जाए डॉक्टर साहब।
सर, सर टेम्परामेंट बताइए आप।
वो लिम्फेटिक टेम्परामेंट की डोमिनेंसी है डॉक्टर साहब, लेकिन सैंग्विन की भी थोड़े बहुत है उनमें जी करेक्टर।
ठीक है, मिक्स टेम्परामेंट है, कोई बात नहीं। आप एक काम कीजिएगा, एस टू के ग्लोबल्स मॉर्निंग में दो ग्लोबल्स एक गिलास गुनगुने पानी में डालकर रोज सुबह दीजिए, और एस वन थर्टी और स्लास थर्टी को चलाइए आप, है ना। एस वन थर्टी स्लास थर्टी के ग्लोबल्स बनाइए, पांच पांच ग्लोबल्स दिन में चार टाइम चलाइए, ठीक है।
ठीक है डॉक्टर।
और मुझे पंद्रह दिन बाद बताइएगा, जब तक कंटिन्यू क्लास रहेगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट
जी डॉक्टर साहब।
सर जी, अ, चार साल का बच्चा है उसको हाइड्रोनेफ्रोसिस हो रखा है।
क्वेश्चन।
चार साल का बच्चा है, हाइड्रोनेफ्रोसिस क्या हो रहा है उसको, प्रॉब्लम क्या है,
जी। अल्ट्रासाउंड में आया है हाइड्रोनेफ्रोसिस, यूरिन में थोड़ा सा रिटेंशन रह रहा है।
वो क्यों हो रहा है? आप देखिए, स्टोन है, ल्यूमन सकरा है, या पटली किडनी श्रिंक हो रही है, या किडनी में रिकरेंट यूटीआई हो रहा है, क्या हो रहा है? हाइड्रोनेफ्रोसिस का मतलब होता है बैकवर्ड फ्लो ऑफ यूरिन, क्यों हो रहा है?
हम्म। हाँ, श्रिंक टाइप का सर।
हाँ, तो फिर आप उसको यहाँ पर जो है सबसे बेस्ट है S six C six R E, है ना, S two C two C seventeen one one B, है ना, ये दो प्रोटोकॉल चलाइएगा आप डी फाइव या डी सिक्स में, ठीक है।
ji sir. जी।
अकॉर्डिंग टू कंडीशन देख लीजिएगा, बच्चा पाँच साल से छोटा है तो पाँच पाँच ड्रॉप, पाँच साल से ऊपर है तो दस दस ड्रॉप, ठीक है
जी सर। ठीक धन्यवाद सर।
जी। नेक्स्ट।
हेलो डॉक्टर साहब, जी फिफ्टी ईयर ओल्ड लेडीज है, उसके चेहरे पे हेयर है।
जी। हम्म। डिसीज का नाम बताओ, क्या बोलते हैं इसको?
उसको जी,
इस डिसीज को क्या बोलते हैं, कौन सी डिसीज में होता है ये?
ये शायद हार्मोनल डिस्टरबेंस की वजह से है।
डिसीज का नाम पूछ रहा, हार्मोनल डिस्टर्बेंस तो सबको पता है, सब बोल देंगे। एक्चुअल में क्या होता है?
नहीं, इसमें उसके चेहरे पे हेयर हैं, दाढ़ी में, ठड्डी ठुड्डी में।
आपने, आपने लाइकोपोडियम का स्टार्टिंग वाला लेक्चर अटेंड किया था, मैंने वहीं बता दिया था कि S two C one L one A three R E को पॉजिटिव में चला दो, ये ठीक हो जाएगा, ठीक है।
अच्छा सर, ओके, पॉजिटिव है।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन।
सर
को हिरसुट, इसको हिरसुटिज्म कहते हैं सर, ठीक है
नमस्कार सर, मैं गौतम मजुमदार बोल रहा हूँ।
जी सर।
अ, सर अ, ये आजकल बच्चे को काफी सारे केसेस आ रहे हैं जो अ, माम से हो रहा है, दोनों पे, कान पे सूजन है, फिर ये फीवर के साथ, उसमें क्या प्रोटोकॉल चला हो सर, एक बार काइंडली बताओ।
हम्म। हाँ, मम्स कौन, मम्स क्या है?
हाँ दोनों।
मम्स क्या होता है?
हाँ
कौन सी ग्लैंड में इन्फ्लामेशन होता
Lymph lymph lymphatic gland sir.
है? और पैरोटिड ग्लैंड्स में होता है, ठीक है। जब पैरोटिड ग्लैंड में जाओगे तो S two, S ten, C thirteen ये मेन मेडिसिन होती है।
ठीक।
आप इन मेडिसिन का उपयोग कीजिए, पेशेंट ठीक होगा।
S
नेगेटिव में जाइए, ठीक है,
S two C thirteen
S ten, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, आप एक्सटर्नल अप्लाई कराइए, बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा वहां पर, ठीक है।
एस टेन। एक्सटर्नल क्या करो sir?
S two to ji ji. Next question.
Okay, thank you sir.
Sir ji थैंक यू
आप लोग सब
Sir नमस्कार सर।
वेरी मच, बहुत बढ़िया लेक्चर सर।
जी राकेश, जी Rakesh sir.
Sir thank you very much और एडवांस लेक्चर सर।
हाँ, thank you sir, thank you. Actual में क्या
राकेश साहब भी छा गए हैं सर।
छोड़ने का मन ही नहीं करता सर, बहुत बढ़िया बेसिक सर, बहुत बढ़िया।
जी जी आप सर जी, एक्चुअल में क्या होता है राकेश सर, देखो अब आपको और हमको यही डिफरेंस नजर आ रहा है ना, सारे लोग प्रोटोकॉल पूछते हैं लेकिन बेसिक कुछ नहीं है इनके पास, है ना। ये बेसिक अगर इनके पास हो गया ना तो ये दुनिया के टॉप मोस्ट डॉक्टरों में गिनती करा जाएँगे।
सर यही एक महीना अगर वो कर लेंगे ना तो सत्तर परसेंट सत्तर परसेंट प्रैक्टिस ऐसी बूस्ट करेगी जो सपने में भी नहीं सोच सकते हैं।
सर बहुत मजा आ रहा है।
बिल्कुल सही बात है सर।
एक एक पॉइंट का आपका वो मतलब रामबाण की तरह काम होता है सर।
बिल्कुल सर, बिल्कुल मेहनत कर रहे हैं सर। ये मेरी लास्ट क्लास है राकेश सर, इसके बाद नहीं पढ़ाऊंगा मैं।
सर सर नमस्कार सर।
जी नमस्ते सर। जी।
इतना मजा आ रहा है सर क्लास में कि आज तक कभी सोचा ही नहीं था कि ईएच इतना कुछ मिलेगा ईएच में।
जी।
हम लोग जानते ही नहीं थे, हमको कुछ पता ही नहीं था सर कि ईएच इतना कुछ देता है, इतना कुछ है ईएच में।
जी।
हम लोग प्रैक्टिस तो कर रहे थे सर काफी टाइम से, लंबे टाइम से प्रैक्टिस कर रहे हैं, आठ दस साल हो जाएगा कि प्रैक्टिस कर रहे हैं, पर बस प्रोटोकॉल ही प्रोटोकॉल खेल रहे थे सर और कुछ नहीं सर।
बिल्कुल। जी।
और वो भी बस शॉर्ट टर्म में one D four D five D six D seven D eight तक डी नाइन तक बस हो गया।
जी।
इसके आगे कुछ समझ में नहीं था, कुछ पढ़ाने वाला कोई था नहीं, आगे कुछ बताने वाला कुछ नहीं था। पर यहाँ आके इस प्लेटफॉर्म में आके ऐसा महसूस हो रहा है सर कि नहीं, हम बहुत कुछ आगे है जो हमने कुछ भी नहीं मालूम है हमें अभी डी ई एच में इतना कुछ सीखने के लिए।
सर जी आप सर आप देखो कोई भी जी।
और आप सर इतने अच्छे से समझाते हैं सर, इतने अ, अच्छे से समझाते हैं कि एक ही बार में माइंड में आ जाता है कि हाँ ठीक है, बार बार पढ़ने के लिए।
चलिए बहुत बढ़िया। हमने किसी जी जी सर बोलिए सर।
हेलो सर. Hello sir.
हाँ जी बोलिए सर, आगे बोलिए।
हेलो सर, मैंने आपका जो क्लास ज्वाइन किया ना है उसमें से मैंने प्रोस्टेट के चार पेशेंट ठीक है आ रही है अप्लीकेशन से।
वेरी गुड सर, बहुत बहुत बधाई आपको। बहुत बहुत जी बहुत बहुत जी
हम्म, ठीक है सर। सिर्फ आर लगाने, सिर्फ आर लगाने से चार पेशेंट ठीक है।
बहुत बढ़िया सर, हैट्स ऑफ।
हम्म।
आगे बढ़ते जाइए सर। जी चलिए, और कोई क्वेश्चन है?
सर मैं ये पूछ रहा था जी, वो कॉन्स्टिपेशन के लिए पूछा ना सर आपको, तो मेरे पास मैंने क्रूड मंगा के और टेंथ सोल्यूशन तक प्रिपेयर कर रखा है घर पे सर, तो डी थर्टी मंगाना पड़ेगा D twenty nine back potency
जी। अगर अगर आप बना लीजिए, आपको बनाओ है ना,
सर।
आप अगर बना सकते तो बना लीजिए, अन्यथा ब- बुलवा लीजिए, वो उसके रिजल्ट अलग ही मिलेंगे आपको, ठीक है।
ठीक है सर, ठीक है।
सर।
जी
सर वैसे मेरा ये कहना है
जी यस सर।
कि ग्रुप में जैसे अपन जो बातें कर रहे हैं, इससे अच्छा ये है कि जो आज के रिलेटेड क्वेश्चन, मतलब आज के जो लेक्चर हुआ उससे रिलेटेड क्वेश्चन करें तो बहुत अच्छा रहेगा।
तो वही तो प्रॉब्लम है ना, सब लोग प्रोटोकॉल के ही लिए जुड़ते हैं, प्रोटोकॉल का उनको पता ही नहीं है कि एडवांस जो होता है वो एडवांस नॉलेज इनको कभी नहीं मिलना, दोबारा कभी नहीं मिलेगा सर।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी आर एन सिंह सर, बहुत बहुत धन्यवाद।
वही तो।
सर नमस्ते।
नमस्ते।
महेंद्र भी बोल रहा हूँ अहमदाबाद से सर।
हाँ महेंद्र सर, कैसे हो?
बस बस फर्स्ट क्लास। आपकी तबीयत पानी कैसे सर?
बिल्कुल बढ़िया है महेंद्र सर, आप सुनाओ, भाभी की तबीयत ठीक है अब?
एकदम फर्स्ट क्लास है।
महेंद्र
चलिए बहुत बढ़िया।
एकदम फर्स्ट क्लास।
सर नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार सर।
हेलो।
सर मैं बता रहा था कि नी में प्रॉब्लम है घुटने में,
हाँ
तो उसमें क्या देख सकते हैं क्योंकि उम्र है उनकी फिफ्टी फाइव।
सर देखो, नी के लिए रूट सबसे बेस्ट है L two C eleven when one G सबसे बेस्ट है, है ना, ये दो चीज बहुत बेस्ट है।
हाँ। हाँ हाँ।
और रहा S six C six R E का सपोर्ट, अगर वो कर दिया तो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आप इनको कर
हाँ हाँ। सी four C C four add करूँ sir?
S five C four R E G T वाला
हाँ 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 वही वही।
बहुत टॉप क्लास काम
Hello.
Okay sir thank you.
Hello.
जी
Sir कोई भी कंपोजिशन को अगर लीटर डाइल्यूशन में देने से कोई प्रॉब्लम है क्या सर?
नहीं, बिल्कुल नहीं, आप दे सकते हो, लेकिन याद रखो पॉजिटिव में नेगेटिव, नेगेटिव में पॉजिटिव, ठीक है। कोई भी चीज आप जितना नेगेटिव जाओगे क्यूरिंग कैपेसिटी उतनी फास्ट हो जाएगी। कोई भी मेरे अभी देखो मैंने आपको सिक्स्थ डाइल्यूशन बताया है ना, सिक्स्थ डाइल्यूशन का नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों एक तरह से बता दिया। कोई भी डाइल्यूशन अगर आपको नेगेटिव वे में काम करना है तो उसको डाइल्यूट करके दे दो, और वही डाइल्यूशन अगर आपको पॉजिटिव वे में करना है आप उसको डायरेक्ट ऑन टंग दे दो, ये पॉजिटिव काम करेगा, वो नेगेटिव काम करेगा, ठीक है। जैसे एक छोटा सा उदाहरण बता रहा हूं, सी थ्री का वन थाउजेंड इतना टॉप क्लास काम करता है किसी भी स्पर्मेटोजेनेसिस पे। अभी आप लोगों के पास फाइव थाउजेंड टेन थाउजेंड तो होगा नहीं, मैं केवल मंथ में एक बार टेन थाउजेंड सी थ्री का वन थाउजेंड, सॉरी टेन थाउजेंड देता हूं मंथ में एक बार। स्पर्म काउंट में वो इजाफा देखने को मिलता है जो किसी दूसरी मेडिसिन से नहीं मिलता, इतना टॉप क्लास है। तो ये पॉजिटिव ऑन पॉजिटिव देता हूं, मैं चाहूं तो डाइल्यूट करके भी दे सकता हूं, लेकिन डाइल्यूशन के वो रिजल्ट नहीं मिलेंगे जो ग्लोबल्स में मिलेंगे, ठीक है। गैसेस स्टेट में कन्वर्ट करके तुरंत एब्जॉर्ब कराइए, रिजल्ट भी तुरंत मिलेगा आपको, ठीक है। जैसे स्पर्मेटोरोया हुआ, किसी को यूरिन में स्पर्म जा रहा है, आप केवल एस टेन का वन थाउजेंड दे दीजिए ऑन टंग, ठीक है, five to ten globules S ten का ऑन टंग केवल सिंगल पर डे रोज दे दीजिए एक बार, ठीक है। आप देखिए रिजल्ट, अल्टीमेटली रिजल्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। ठीक है दोस्तों, आज यहीं रख, आज ही।
हेलो।
Thank you sir.
Ji.
Hello. Hello.